Hello everyone, welcome to Engineers Wallah. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग बहुत ही बढ़िया होंगे, ऑसम होंगे और आप लोग बढ़िया तरीके से तैयारी कर रहे होंगे। ठीक है, तो आप लोगों को बिल्कुल इंतज़ार करना पड़ा है, मैं मान सकता हूँ पाँच मिनट हम लोग थोड़े से लेट हो गए आज, लेकिन ट्रैफिक रहता है यार, कई बार आने में थोड़ा सा समय लग जाता है, तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। और मैं कोशिश कर रहा था मैं और पहले से चलूँ, लेकिन नहीं हो पाया ऐसा, लेकिन टेंशन वाली कोई बात नहीं है। अभी हम लोग स्टार्ट कर देंगे अपनी क्लास को। तो मैंने जैसा कहा था, क्लासेस जो है वो तो भाई रहेंगी प्रॉपर। जब आपसे कहा गया है क्लास शेड्यूल की गई है, तो अगर कोई इमरजेंसी नहीं आती तब तक तो हमेशा क्लास आपकी रहती ही रहती है। ठीक है, चलिए अभी फ़िलहाल यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट बारे इंपॉर्टेंट बातों के बारे में। Good morning, good morning Anil Kumar, good morning Reena Rana, Reena जो भी नाम है आपका, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें फिर हम लोग, बहुत सारी नई बातें आप लोगों से आज करेंगे, नया चैप्टर नया टॉपिक आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं इस जगह पे। Okay, good morning Reena, good morning Sunny Sagar, good morning Shashikant, Anil Kumar. तो कैसे हैं आप लोग? और जितना अभी तक पढ़ाया था, जितना सब कुछ हमने डिस्कशन किया है वो आपको समझ में आया होगा बढ़िया तरीके से, ठीक है। चलिए अभी यहाँ पे मैं आपको बता पा रहा हूँ कि कलाम सीरीज़ में हम लोग ये अपना आज का ये रहेगा लास्ट लेक्चर रहेगा, वैसे मैं आपको पहले इन्फॉर्म कर देता हूँ। और रीज़न बिहाइंड दिस, क्योंकि कल हम लोग जब आ, हम लोग कुछ नया आप लोगों के लिए प्लान कर रहे हैं, एक बढ़िया एक मस्त प्लान आप लोगों के लिए कर रहे हैं और वो बहुत ही जल्दी आप लोगों के लिए लेके आने वाले हैं। कल मैंने आपसे अलग अलग एग्जाम के नाम पूछे थे, उन्हीं के ऊपर हम लोग बेस्ड एक नई चीज़ आप लोगों के लिए लेकर के आ रहे हैं, लेकिन वो होली के बाद में हम लोग स्टार्ट करेंगे और वो एक बहुत ही ज़बरदस्त हिट चीज़ रहेगी जो आप लोगों के काफ़ी ज़्यादा कुछ करेंगे, ठीक है। ओके सर, आपने बहुत अच्छा पढ़ाया है। अच्छा okay, thank you so much Reena, thank you so much. और इसके अलावा भी आपकी जो पेड क्लास है, आपको पता होगा थर्टीन क्लास थर्टीन से मेरी जो पेड क्लास है वो स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इस कारण से भी मैं थोड़ा सा गैप चाह रहा हूँ और वहाँ पे कंटेंट तैयार करने में थोड़ा समय लगता है जब हम लोग पेड क्लास के लिए जाते हैं और वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कुछ एक्स्ट्रा चाहिए होता है, ठीक है। तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छी तैयारी करूँगा, इस वजह से मुझे थोड़ा और समय चाहिए होता है, ठीक है। तो मेरे लिए इतना पॉसिबल नहीं है कि मैं बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पे समय दे पाऊँ और बहुत ज़्यादा वहाँ पे, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि दोनों जगह को बैलेंस बना के चलूँ। तो आप लोगों के लिए एक नई चीज़ हम लोग हमेशा ट्राई करते रहेंगे और वो हम लोग कोशिश कर भी रहे हैं, ठीक है। चलिए अभी यहाँ पे जैसे आपको दिखा रहा है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी लगेगा आपको।
क्योंकि ये आपसे एग्जाम में बहुत क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाते हैं। इसका नाम क्या है? Staircase नाम है इसका। क्या नाम है इसका बच्चे? Staircase नाम है इसका, है ना। Good morning Mahendra Singh, good morning. तो इसका नाम क्या है चैप्टर का? That is staircase. तो लास्ट लेक्चर हम लोग आज पढ़ रहे हैं इसका, और उसके बाद में हाय नेहा, गुड मॉर्निंग। तो लास्ट लेक्चर हम लोग पढ़ रहे हैं, देन उसके बाद आगे आपको और भी ये कंटिन्यू रहेगा जिसमें आपको नई नई और चीज़ें भी आप लोगों को बताऊंगा। चलिए सबसे पहले हम लोग जो स्टार्ट करेंगे, यहाँ पे क्या-क्या पढ़ेंगे, कौन-कौन से टॉपिक्स इसके अंदर डिस्कशन करेंगे, उनके बारे में एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा the basic terms of the staircase, staircase की कुछ basic terms, classification of the staircase and the important note. तो बहुत सारी नई नई चीज़ें जैसा हम लोग हमेशा पढ़ते आ रहे हैं, सेम यहाँ पे भी वैसा ही रहेगा। और आपको इंपॉर्टेंट नोट भी मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। देखो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, बहुत इंपॉर्टेंट है Staircase के बारे में पढ़ना कि स्टेयर होती क्या है, स्टेयर में कैसे कौन-कौन से पार्ट्स का नाम क्या-क्या होता है, किस तरीके से हम लोग इसको पढ़ सकते हैं, वो सब मैं आप लोगों को यहाँ बताने वाला हूँ। देखो जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि जब कभी भी हम लोग एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर पर जा रहे होते हैं तो हमें Staircase यानी कि सीढ़ियों की आवश्यकता पड़ती है। किसकी आवश्यकता पड़ती है हमें? सीढ़ियों की आवश्यकता हमें पड़ती है जब कभी भी हम लोग एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर की तरफ जा रहे होते हैं। अब वो फ्लोर हो सकता है, कई बार ऐसा हो सकता है वो ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर जा रहे हों, या कई बार ऐसा हो सकता है फर्स्ट फ्लोर से सेकंड फ्लोर जा रहे हों, सेकंड फ्लोर से थर्ड फ्लोर जा रहे हों, या ऊपर से नीचे की तरफ आ रहे हों। तो कोई भी तरीका हो सकता है, या तो नीचे से ऊपर जा रहे होंगे या ऊपर से नीचे आ रहे होंगे। कोई भी फ्लोर से एक दूसरे फ्लोर पर जाने के लिए जिस अरेंजमेंट का हम लोग यूज करते हैं वो कुछ अलग-अलग तरीके के होते हैं। कुछ तो लिफ्ट के थ्रू हम लोग जा सकते हैं, या एस्केलेटर के थ्रू जा सकते हैं, या सिंपल अपने पास में जो फिक्स्ड Staircase हैं उनके थ्रू भी हम लोग ऊपर जा सकते हैं। ठीक है, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग औज अख्तर। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने बताया कि अलग-अलग तरीके से हम लोग एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर पर क्या कर सकते हैं, एक्सेप्ट कर सकते हैं, जा सकते हैं एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर। तो लिफ्ट के द्वारा जा सकते हो, एस्केलेटर द्वारा जा सकते हो, या फिर जो सीढ़ियां हैं, फिक्स्ड सीढ़ियां हैं जो मूव नहीं, नहीं होती हैं, उनके थ्रू भी आप जा सकते हो। तो ये एक तरीका है आपके पास किसका, एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर तक मूव करने का। लेकिन यहाँ पे एक बात आ जाती है कि हम लोग Staircase को जब पढ़ते हैं तो भी आपके पास में एक फिक्स्ड स्ट्रक्चर है, जिस फिक्स्ड स्ट्रक्चर के अंदर हमें खुद चल के एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर तक जाना होता है। ठीक है, गुड मॉर्निंग आर्य कुंतल, गुड मॉर्निंग। चलिए अब जैसे आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे क्या आपके पास में एक ग्राउंड फ्लोर है, ये आपको शो हो रहा है क्या, इतना मुझे बता दो। यहाँ पे ये जो हमारा लिखा हुआ है, जो डायग्राम मैंने बना रखा है, क्या ये डायग्राम आप लोगों को यहाँ पे शो हो रहा है क्या? ये डायग्राम शो हो रहा है क्या आप लोगों को, ये एक बार मुझे बता दीजिए। ठीक है, और मैं कोशिश करता हूँ इसको जूम करने का भी, ठीक है, आप लोगों को समझाने के लिए। वैसे इतना जूम करूँगा ना मैं तो दिक्कत पता है क्या होगी, दिक्कत ये होगी कि आ, शायद इसमें सारी चीज़ें मैं ना समझा पाऊँ। तो कोशिश करूँगा जहाँ जहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पे हम इसको क्या कर लेंगे, जूम कर लेंगे। ठीक है, जहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पे जूम कर लेंगे। ओके, तो समझ में आ रहा होगा। तो मुझे इतना बता दीजिए आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा, इसमें जो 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 चीज़ें लिखी हुई हैं वो आपको दिखाई दे रही है कि नहीं दिख रही। ठीक है, सर ब्रेक नहीं पढ़ाएंगे, अभी ब्रेक नहीं पढ़ाएंगे, बट ऐसा नहीं है पढ़ाएंगे नहीं, आगे जरूर पढ़ाऊंगा मैं आपको, है ना। अभी फिलहाल के लिए मुझे थोड़ा सा समय दीजिए, क्योंकि अभी पेड क्लास में जो मेरी क्लास है वो स्टार्ट हो जाएगी, तो उसके लिए मुझे थोड़ा सा समय चाहिए होता है ना। अदरवाइज क्या होगा फिर, अ, वहाँ पे आगे पीछे करने में दोनों जगह पे ना कंटेंट बिगड़ जाता है। ओके, थोड़ा समय चाहिए होता है उस चीज़ के लिए। चलिए अब देखो आगे यहाँ पे समझो एक बार, जैसे क्या था, ये आपके पास ना ग्राउंड फ्लोर था। क्या था आपके पास में? ये जो फ्लोर है, ये मैंने बताया आपको, ये आपके पास में भाई ग्राउंड फ्लोर है। कौन सा? ये रहा, ये आपके पास में क्या है? ग्राउंड फ्लोर है। कौन सा वाला? ये वाला, ये ग्राउंड फ्लोर है आपके पास में। ऐसा नहीं है पढ़ाऊंगा नहीं, थोड़ा थोड़ा समय चाहिए, बीच में क्लास आ जाती है तो क्या कर सकते हैं उस चीज चीज के लिए, ठीक है। तो हमें समय देना पड़ता है उस चीज को। चलो, तो सबसे पहले मैंने बोला कि ये आपका ना ग्राउंड फ्लोर है। अब इस ग्राउंड फ्लोर से हमें जाना है मान लो इस फर्स्ट फ्लोर की तरफ। मान लो ये क्या है आपके पास में, ये आपके पास में है फर्स्ट फ्लोर। कौन सा फ्लोर है? फर्स्ट फ्लोर है ये आपके पास। तो पहला ये क्या है आपके पास? ग्राउंड फ्लोर, और वो क्या है आपके पास में? फर्स्ट फ्लोर है। अब एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर तक जाने के लिए जिस अरेंजमेंट का इस्तेमाल किया जाता है उसे हम लोग स्टेयर्स कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? उसे हम लोग स्टेयर्स कहते हैं। Okay, good morning guys, good morning जो भी नए बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं। अब देखो यहाँ पे होगा क्या, हम लोग यहाँ से एंट्री करेंगे, चलना चालू करेंगे। आपने देखा होगा सीढ़ियों में हम यहाँ पे चलते हुए जाएंगे, चलते हुए जाएंगे और फाइनली यहाँ पे पहुंच जाएंगे अपने दूसरे फ्लोर पे, या जो भी आप जिस फ्लोर पर जाना चाहते हो वहां पे पहुंच जाएंगे, ठीक है। ओके, अशोका बैच ए वाले आपकी आ, पेड में देख सकते हैं कि नहीं? देख सकते हैं बिल्कुल, क्यों नहीं देख सकते, लेकिन हाँ बैच बी में देख सकते हो, ये मुझे आइडिया नहीं है। बैच बी के अंदर मेरी क्लास स्टार्ट होंगी अभी, ना कि बैच ए के अंदर, तो थोड़ा इस चीज़ को आप पहले से सोच लेना, है ना। ओके, तो बैच ए में और बी में दोनों में एक साथ नहीं हो रही है। बैच बी में मेरी क्लास स्टार्ट हो रही है, वहीं से बैच शुरू हो रहा है, लेकिन बैच ए के अंदर मेरी जो क्लास है bmc की वो थोड़ी सी लेट है। चलिए अभी देखें यहाँ पे क्या लिख रहा है मैंने, बहुत सारे नए नए नाम मैं आप लोगों को बताऊंगा और डायग्राम की हेल्प से ना इसको मैं समझाता हुआ जाऊंगा आप लोगों को, ठीक है। डायग्राम की हेल्प से मैं इसको समझाता हुआ जाऊंगा, एक्सप्लेन करता हुआ जाऊंगा, इसीलिए बिल्कुल परेशान मत होना इस चीज़ को लेकर। थोड़ा सा टेढ़ा हो गया ये, अभी ठीक लग रहा है। ओके, अब देखो एक बात, यहाँ पे मैं एक स्लाइड के थ्रू यहाँ पे नेक्स्ट चीज़ों को समझाऊंगा, लेकिन सबसे पहले एक एक करके हम लोग डेफिनेशन के थ्रू और डायग्राम के थ्रू हम लोग कॉम्बिनेशन बना के चलेंगे, ठीक है। पीडीएफ कहाँ पर मिलेगा? पीडीएफ मिलेगा एप्लीकेशन के ऊपर, आपका जो फिजिक्स वाला ऐप है उसके ऊपर आपको इसका पीडीएफ मिलेगा, तो वहां से आप ले सकते हैं इनको। चलिए सबसे पहले बात करते हैं that what is the meaning of the staircase. Staircase क्या चीज होती है? तो देखो Staircase क्या है, it is an arrangement which provide easiness to move from one floor to another floor. एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर तक ले जाने के लिए जिस या आसानी से ले जाने के लिए जिस अरेंजमेंट का हम लोग यूज करते हैं उसे हम लोग Staircase कहते हैं। It is an arrangement which provide easiness to move from one floor to another floor. एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर पर जाने के लिए, आसानी से जाने के लिए जिस अरेंजमेंट का यूज हम लोग करते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं? That is known as the staircase. Okay, next है आपके पास में, ओके हाय गुड मॉर्निंग। तो इसके बाद स्टेप, स्टेप का मतलब क्या है? सीढ़ियां। Step is, what is the meaning of step? Step means सीढ़ियां। अब सीढ़ियां क्या होती है? That it is an arrangement which help in the moving up in the staircase. मतलब ये क्या होता है? सीढ़ियों का मतलब क्या होता है? एक ऐसा अरेंजमेंट जो सीढ़ियों में या Staircase के अंदर ऊपर चढ़ने में या नीचे उतरने में हमें मदद करता है। वो एलिमेंट जिस जो कि हमें एक Staircase के अंदर ऊपर चढ़ने में या नीचे उतरने में मदद करता है उसे हम लोग कहते हैं स्टेप। क्या कहते हैं? स्टेप। ओके, यानी कि सीढ़ी कहते हैं उसको, ठीक है। ओके, हाँ बिल्कुल, अशोका बी लाइव क्लासेस चलेंगी, डोंट वरी। अशोका बी में लाइव क्लासेस, बी क्या दोनों में ही, ए और बी दोनों में लाइव क्लास चलती हैं। अब देखो जरा, ये आपको समझ में आया कि Staircase क्या चीज़ है और स्टेप मतलब सीढ़ी, जो हम लोग नॉर्मल भाषा में बोलते हैं कि सीढ़ियों पे चढ़ रहे हैं हम लोग, तो सीढ़ी को हम लोग नॉर्मल लैंग्वेज में, टेक्निकल लैंग्वेज में स्टेप बोलते हैं, और पूरे जो आपके पास सीढ़ियों का अरेंजमेंट होता है उसको हम लोग Staircase कहते हैं। अब जरा डायग्राम में ध्यान से आप आओगे इस डायग्राम के अंदर, तो इसका मतलब ये हुआ इस पूरे सिस्टम को हम लोग क्या कहेंगे? Staircase कहेंगे। और जिसके थ्रू ये आपको हिस्सा दिख रहा होगा, ये वाला हिस्सा, इसको हम लोग एक सीढ़ी कहेंगे। कंबाइनली क्या कहेंगे? सीढ़ी। इसको बोलो चाहे इसको, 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 ये सभी क्या है? ये आपकी सीढ़ियां हैं। क्या है? ये आपकी सीढ़ियां हैं। अब इनको थोड़ा पास से समझने की कोशिश करते हैं, पास से समझने की कोशिश करते हैं कि कौन सा पार्ट क्या होता है। जैसे मान लो आपके पास में क्या है, आपने देखा सीढ़ियों में हम कुछ ऐसे चढ़ते हैं, जैसे ये आपके पास में क्या है, ये सीढ़ियों में इस तरीके से चढ़ोगे, यहाँ चढ़ोगे, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे, सही बात है, ऐसे ही चढ़ते हो। क्लियर है? सीढ़ियों में चढ़ने का सिस्टम समझ में आ रहा है। अब देखो जिस हिस्से के ऊपर, सीढ़ी के जिस हिस्से के ऊपर, अब सीढ़ी में दो हिस्से हैं, देखो सीढ़ी के अंदर कौन से दो हिस्से हैं, एक आपके पास में है ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा, और एक आपके पास में है ये वाला हिस्सा, ठीक है। तो वापस से बनाओगे इसको तो ये आपके पास में ऐसे है, ये आपके पास में ऐसे यहाँ पे गया, और ये आपके पास में ऐसे निकल के आ गया, ठीक है। तो यहां से आप सबसे पहले क्या करोगे, अपना पैर कहां रखोगे, इस पॉइंट के ऊपर रखोगे, फिर उसके बाद ऊपर चढ़ोगे, फिर इसके बाद यहाँ पे पहुंच जाओगे। बात सही है एकदम। अब आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल सही बात है। तो ये जो हिस्सा जिसके ऊपर हम लोग पैर रखते हैं, मैं क्या बोल रहा हूँ, हम हमेशा अगर राइजर की बात चल रही है, ये क्या आपके ढंग ढंग से समझना इस चीज को, एक हिस्सा होता है ट्रेड, ट्रेड, ट्रेड का मतलब होता है आप जिस पर पैर रख रहे हो, ठीक है, जिस पर, जिस पर पैर रखा जाता है, ओके, जिस पर पैर रखा जाता है, जिस पर पैर रखा जाता है उसे हम लोग बोलते हैं ट्रेड, ओके, जिस पर पैर रखा जाता है उसको क्या बोलेंगे, ट्रेड बोलेंगे, ठीक है। वहीं पर जो हमें ऊपर चढ़ाने में मदद करता है, क्या लिख रहा हूं मैं, एक एक वर्ड है आपके पास राइजर। राइजर कौन सा होता है, जो जो हमें ऊपर चढ़ाने में मदद करता है या ऊपर चढ़ने में, ऊपर चढ़ने में मदद करता है, चढ़ने में मदद करता है। अब ध्यान से समझना, एक बार ध्यान से समझना, बहुत आसान है। मैं क्या लिखा है इस जगह पे, दो चीजें जिनमें बच्चे कंफ्यूज जाते हैं। पहला पॉइंट मैंने लिखा, एक वो हिस्सा, सीढ़ी का वो हिस्सा जिस पर हम लोग अपना पैर रखते हैं उसे हम लोग कहते हैं ट्रेड, और जो हिस्सा हमें ऊपर की तरफ चढ़ाने की कोशिश कर रहा है उस हिस्से को कहेंगे हम लोग राइजर। नाम से ही पता चल रहा है, जो ऊपर की तरफ चढ़ाने की कोशिश करे उसको राइज। राइज क्या होता है? ऊपर चढ़ना, और राइजर मतलब ऊपर चढ़ाने वाला। तो ऊपर चढ़ाने वाला कौन है? ये वाला हिस्सा आपका ऊपर की तरफ चढ़ाने वाला है। कौन सा? ये वाला हिस्सा। तो हम लोग क्या कहेंगे इसको? कहेंगे हम लोग राइजर, और इस हिस्से को जिस पर हम लोग पैर रख रहे हैं उसको क्या कहेंगे? ट्रेड कहेंगे। तो ट्रेड और राइजर पहले आपको समझ में आना चाहिए कि राइजर क्या होता है और ट्रेड क्या होता है। ये कहानी समझ में आ गई होगी, इस डायग्राम में भी लिखा हुआ है, ध्यान से देखोगे राइजर क्या होता है और ट्रेड क्या होगा। पहले ही समझाना आवश्यक था कि what is the meaning of riser, what is the meaning of tread. जिस पर हम लोग पैर रख रहे हैं दैट इज द ट्रेड, और जिस पर हम जो चीज हमें, जो हिस्सा हमें ऊपर चढ़ाने में मदद कर रहा है उसको हम लोग क्या कह रहे हैं? राइजर कह रहे हैं। वहीं पर इस ट्रेड को मैं टी से शो करता हूं, राइजर को मैं आर से। इन दोनों को कंबाइंड रूप से हम लोग कहते हैं स्टेप। क्या कहते हैं? स्टेप मतलब एक सीढ़ी। एक सीढ़ी के अंदर ये दोनों हिस्से काउंट किए जाते हैं। कौन कौन सा हिस्सा? एक तो ये वाला हिस्सा जो ऊपर चढ़ाने में मदद कर रहा है, एक वो हिस्सा जो कि इस पर हमें पैर रखने में मदद कर रहा है, हमारे पैर को रेस्ट प्रोवाइड करा रहा है। तो इन दोनों हिस्सों को, इसको ट्रेड, इसको राइजर, इन दोनों को, इन दोनों को कंबाइंड रूप से, एक मिनट रुकेंगे जरा, इन दोनों को कंबाइंड रूप से, कौन से हिस्से को, इन दोनों हिस्सों को कंबाइंड रूप से हम लोग क्या कह रहे हैं? एक Staircase स्टेप कह रहे हैं। ओके, गोइंग क्या होता है? धैर्य रखो, थोड़ा रुको यार, समझा रहा हूं, सबको समझा रहा हूं, है ना? क्या कह रहा हूं, सब कुछ समझा रहा हूं आप लोगों को। चलिए, तो ये बात समझ में आई आप लोगों को, राइजर क्या है? एक वो हिस्सा, या फिर एक सीढ़ी का, एक स्टेप का, इसको मैंने क्या बोला, स्टेप, स्टेप का जो वर्टिकल मेंबर होता है उसको हम लोग क्या कह रहे हैं? राइजर। और जो स्टेप का हॉरिजॉन्टल मेंबर होता है जिसको ऊपर हम लोग पैर रखते हैं उसे हम लोग कहते हैं क्या? ट्रेड। गॉट इट? ये बात समझ में आ गई। अब आगे, और कंबाइंड रूप से इसको क्या कह रहे हैं? स्टेप कह रहे हैं। ठीक है, ये बात क्लियर होगी सभी को। अब आपको दिखाई दे रहा होगा इस सीढ़ी में, हर सीढ़ी में हम लोग क्या करते हैं, एक ये जो ट्रेड वाला हिस्सा है ना, इसको इसको इस राइजर से थोड़ा सा आगे निकालते हैं। क्या लिख रहा है? ये ट्रेड वाला हिस्सा जो है ये राइजर से थोड़ा सा आगे की तरफ निकला होता है। ध्यान से आप देखोगे ये ट्रेड वाला जो हिस्सा है ये राइजर से थोड़ा सा आगे की तरफ निकला रहता है। जैसे हमारे चेहरे से हमारी जो नाक होती है वो थोड़ी सी आगे की तरफ निकली हुई होती है। क्या कह रहा हूं, हमारे चेहरे में जो हमारी नाक होती है हमारे चेहरे से थोड़ी सी आगे की तरफ निकली होती है, तो हम उसको क्या कहते हैं, नोज कहते हैं। सेम ऐसे ही यहां पर जब आपके पास सीढ़ी का थोड़ा सा हिस्सा जब आगे की तरफ निकला होगा तो इसको भी इसकी क्या कहेंगे, नोज कहेंगे, इसकी नाक कहेंगे। क्या कहेंगे बच्चे, इसकी नोज यानी कि नाक इसको हम लोग कहेंगे। बात समझ में आ गई होगी, क्लियर हो गया होगा।
नोज क्या है, ट्रेड क्या है, और आपके पास में राइजर क्या है और स्टेप क्या है। तो सीढ़ी जो है आपके पास, जो सीढ़ी होती है स्टेप के अंदर या Staircase के अंदर, इसको थोड़ा ऐसे भी समझ सकते हो। अभी मैंने क्या बोल दिया इस जगह पे, थोड़ा ध्यान से समझ लें इस चीज को। तो देखो जरा इसको सिस्टमेटिक वे में समझ लेते हैं कि आपके पास मैंने एक सिस्टमेटिक सीढ़ी बनाई, ये रही, ठीक है, ये मैंने बनाया एक हिस्सा, और इसको समझने की कोशिश करेंगे, जल्दी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखना ध्यान से, ये मैंने बनाया। इस जगह पर आपके पास में कुछ अलग अलग पार्ट हैं, जैसे कि ये वाला जो पार्ट है इसको हम लोग क्या कहते हैं, that is known as the tread. जैसे अभी मैंने आपको बता दिया, इस ये समझ लिया ना, सबको समझ में आ जाएगा, ओके। उसके बाद ये वाला जो हिस्सा है जिस पर हम लोग जो मैं ऊपर चढ़ाने में मदद कराए, इसे हम लोग कहते हैं क्या, दैट इज द राइजर। और इन दोनों को कंबाइंड रूप से, कंबाइंड रूप का मतलब हुआ ट्रेड को टी से दिखा रहा हूं, राइजर को आर से, कंफ्यूज मत हो जाना। इसको हम लोग कहते हैं स्टेप। एक सीढ़ी का मतलब होता है उसमें ट्रेड और राइजर दोनों होते हैं, उसे हम लोग कंबाइनली क्या कहते हैं, एक स्टेप या एक सीढ़ी कहते हैं। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा समझ में, जल्दी से बताना कमेंट बॉक्स में कि ये चीज समझ में आ रही कि नहीं आ रही, ओके। उसके बाद देखो मैंने आपको बोला कि इसका आगे की तरफ निकला हुआ जो हिस्सा आपको दिखाई दे रहा होगा, इस हिस्से को हम लोग क्या बोलते हैं, इस हिस्से को हम लोग बोलते हैं नोज। क्या बोलेंगे बच्चे, इसको हम लोग नोज बोलते हैं। और हर, अब ये तो मैंने सिर्फ दो ही सीढ़ियां बताई हैं, एक पूरे Staircase की सिर्फ दो ही सीढ़ियां बनाई हैं ताकि मैं इजीली पास एकदम जूम ले जाके आपको समझा सकूं कौन से पार्ट का नाम क्या है। अब सेम ऐसे ही यहाँ पे क्या होगा, मान लो और थोड़ा हिस्से को आगे करके दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों को इजीली, हालांकि इतना नहीं निकला होता लेकिन मेरा काम है आप लोगों को एक्सप्लेन करना, तो इसलिए मैं आपको थोड़ा सा और आगे निकाल रहा हूँ ताकि आपको एक्सप्लेन करने में आसानी रहे कि भाई ये वाला हिस्सा है वो, ठीक है। हालांकि इतना निकला हुआ नहीं होता। तो यहाँ पे यदि मैं इसके बारे में बात करूंगा तो ये क्या हो गया, नोज हो गया। और वहीं पे यदि इन पॉइंट्स को मिलाने वाली एक इमेजिनरी लाइन को यदि मैं देखता हूं तो वो इमेजिनरी लाइन जो है वो क्या कहलाती है, इसको बोलते हैं लाइन ऑफ नोजिंग। क्या कहते हैं बच्चे, इसको हम बोलते हैं हम लोग लाइन ऑफ नोजिंग। तो this is known as the line of nosing. ये बात भी समझ में आ गई आपको, लाइन ऑफ नोजिंग आपके पास में क्या है। तो सबसे पहली चीज तो क्या बताई आप लोगों को मैंने, सबसे पहली चीज सर मैंने आप लोगों को बताई कि इस जगह पे ट्रेड क्या है, राइजर क्या है, समझ में आ गया। ऊपर चढ़ाने वाले को क्या कहते हैं, राइजर, समझ रहे हो ना। राइज का मतलब क्या होता है, ऊपर चढ़ना, और चढ़ाने वाला कौन हो गया, राइजर। तो इसमें दिखाई भी दे रहा है वर्टिकल मेंबर क्या होगा, राइजर, और जिस पे पैर रखेंगे वो ट्रेड हो जाएगा। दोनों को कंबाइनली स्टेप कहेंगे। आगे की तरफ ट्रेड का राइजर से देखो, ये ट्रेड है, ये राइजर है, ट्रेड का ये ट्रेड मान लो ये ट्रेड है, और ये राइजर है, मेरा हाथ जो है वो राइजर है। ट्रेड का राइजर से आगे की तरफ निकला हुआ जो हिस्सा है, इस हिस्से को जो आपको टिप दिखाई दे रहा है, इसको हम लोग क्या कहेंगे, नोज कहेंगे। और हर एक स्टेप के इस आगे निकले हुए हिस्से को मिलाने वाली जो एक इमेजनरी लाइन होगी उसे हम बोलेंगे लाइन ऑफ नोजिंग। क्या बोलेंगे इसको, लाइन ऑफ नोजिंग कहेंगे। अब बहुत सारे बच्चों का डाउट था कि sir what is the meaning of going, what is the meaning of the, पहला तो what is the meaning of going और दूसरा what is the meaning of what rise. Exam में कंफ्यूजन बोला जाता है बहुत ज्यादा, उसको मैं चलो क्लियर करता हूं आप लोगों को, ठीक है। देखो जरा इसको कैसे क्लियर करेंगे। मैंने आपको बोला लाइन ऑफ, पहला तो बोला मैंने आपको राइ, राइज और दूसरा बोला गोइंग। अब देखो जरा क्या होगा, ये आपके पास में क्या है, ये आपके पास में एक आ, वो है, दैट इज द राइजर, ये राइजर है आपका, एक ये राइजर है, ठीक है। तो इन दोनों, एक ये राइजर हो गया, एक ये राइजर हो गया, इन दोनों राइजर के, दोनों कॉन्सिक्यूटिव राइजर के या दोनों लगातार राइजर के बीच की जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है, इस हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलेंगे, गोइंग बोलेंगे। क्या बोलेंगे इसको हम लोग, गोइंग कहेंगे। बात आई कि समझ नहीं आई, जल्दी से बताओ कमेंट बॉक्स में, ठीक है। ये बाद में बताएंगे कि राइजर की हाइट कितनी होती है और ट्रेड की हाइट कितनी होती है। ये अलग-अलग टाइप के मेंबर्स के लिए, अलग-अलग टाइप के Staircase के लिए अलग-अलग होती है भाई, ठीक है। इसलिए आप अभी इसमें कंफ्यूज मत होइए, ठीक है। अब एक चीज और मैं करता हूँ, इसको थोड़ा सा ना डार्क येलो कलर से बना देता हूँ किसको, Staircase को, ताकि आप लोगों को इसमें कोई कंफ्यूजन आपको देखने को ना मिले और आसानी से आपको पूरा का पूरा टॉपिक समझ में आए, ठीक है। तो, तो ताकि क्या होगा, मैं कुछ भी डिनोट करूंगा, कुछ भी यहाँ पे अलग-अलग कलर के पेन से इस्तेमाल करूंगा तो बड़े इजीली बहुत ही बढ़िया तरीके से आप लोगों को पूरी की पूरी टॉपिक समझ में आ जाएगी, ठीक है। चलिए अभी देखें, मैंने आपको नेक्स्ट पॉइंट अभी क्या बोला कि इस जगह पर भाई गोइंग क्या है और राइजर क्या है, यही तो हम लोग समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैंने बोला कि गोइंग क्या होगा, आपके पास जो दो कॉन्सिक्यूटिव राइजर हैं उनके बीच का जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होगा उसी को हम लोग क्या कहेंगे, उसको हम लोग गोइंग कहेंगे, ठीक है। अभी देखो जरा ध्यान से समझ में आएगा, वेरी नाइस, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैंने बोला इस जगह पे कि सर दो कॉन्सिक्यूटिव राइजर के बीच की जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है उसे हम लोग कहेंगे गोइंग। अब वहीं पर एक और चीज समझ लो, ये आपके पास में क्या है भाई, ध्यान से देखो, ये आपके पास में क्या है, एक ट्रेड है। ये आपके पास में क्या है sir, this is also a, थोड़ा साइज कम कर लेते हैं नहीं तो पूरा मामला बिगड़ जाएगा, ठीक है। चलो साइज कम कर लेते हैं फिर समझते हैं। अब ये देखो, ये आपके पास में क्या है, एक ट्रेड है, ये भी आपके पास में क्या है सर, एक ट्रेड है। तो दो कॉन्सिक्यूटिव ट्रेड के बीच की जो वर्टिकल हाइट होती है इसे हम लोग कहते हैं राइज। मेरे हिसाब से जितना मैं कोशिश कर रहा हूं समझाने की, सब कुछ आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अब मुझे इतना बताओ, कहीं कोई कंफ्यूजन है तो क्लियर करो। पहली बात, सीढ़ी जो होती है वो दो हिस्सों से मिलकर के बनती है। सीढ़ी का मतलब है स्टेप, वो पूरी सीढ़ी नहीं, स्टेप, एक स्टेप दो चीजों से मिलकर के बना हुआ, दो हिस्सों से मिलकर बना है। पहला ट्रेड, दूसरा राइजर।
वर्टिकल मेंबर आपका राइजर होगा, हॉरिजॉन्टल मेंबर जिसपे पैर रखा जाएगा वो स्टेप होगा। गॉट इट? इसको मैंने लिख भी दिया, tread plus riser equals to step. अब आगे सुनो, हर एक सीढ़ी के अंदर एक आगे की तरफ उभरा हुआ निकला हुआ हिस्सा होता है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, नोज कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? हम लोग उसको नोज कहते हैं। तो इसको मैंने क्या लिख दिया, नोज। और हर एक सीढ़ी के नोज वाले पार्ट को मिलाने वाली एक इमेजनरी लाइन, इमेजनरी लाइन बोल रहा हूं, उसको हम लोग क्या कहते हैं, बोलो कहीं बोलो जाके एक सीढ़ी में के सामने खड़े हो अभी घर पे, बोलोगे सर हमारी सीढ़ी में तो लाइन ऑफ नोजिंग दिखी नहीं रही, ये एक इमेजनरी लाइन है। तो उसको मिलाने वाली जो एक लाइन होती है इंक्लाइंड लाइन, इसको हम लोग कहते हैं लाइन ऑफ नोजिंग। फिर बोला कि दो कॉन्सिक्यूटिव जो आपके पास राइजर्स हैं, एक राइजर ये रहा, एक राइजर ये रहा, दोनों राइजर के बीच की, दोनों राइजर के बीच की जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है इसको गोइंग कहते हैं। और दो कॉन्सिक्यूटिव जो ट्रेड होते हैं, ये रहा एक ट्रेड, ये रहा दूसरा ट्रेड, इनके बीच की जो वर्टिकल डिस्टेंस है इसको हम लोग क्या कहते हैं, राइज कहते हैं। तो ये चारों पांचों चीजें एकदम क्लियरली समझ में आई होंगी आप लोगों को बढ़िया तरीके से। अभी इसको यदि मैं यहाँ पे देखता, ध्यान से समझो, मैंने आपको यहाँ भी बताया था इस चीज को। चलो मैं एक काम करता हूँ, इसको यहाँ पे जो मैंने समझाया था, जैसे मैंने बोला कि ट्रेड क्या है और राइजर क्या है, ये मैंने आपको सारा कुछ समझाने की कोशिश की थी इस जगह पे, ठीक है। एक काम करते हैं, यहाँ पे हम लोग इसको एक बार सेलेक्ट करके देख लेते हैं। एक मिनट, मैं आपको एक बार यहाँ पे सेलेक्ट करके और फिर उसके बाद बताता हूँ। एक मिनट, हाँ एक मिनट रुके। चलिए अब देखो यहाँ पे सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, नहीं तो बिगड़ जाएगा पूरा मामला। फिलहाल अभी ये देखें इस जगह पर यहाँ पे लिखा हुआ है नंबर ऑफ राइजर और ये सारी चीजें लिखी हुई हैं, इसके बारे में आपको बताऊंगा फिर आगे एक्सप्लेन भी करूंगा। यहाँ पे तो सेम वही बात लिखी कि लाइन ऑफ नोजिंग क्या है, स्टेप, और यहाँ पे लिखा हुआ है स्टेप स्ट्रिंजर क्या है, स्कॉटी क्या है, इनके बारे में बात बात करेंगे, गोइंग क्या है, ट्रेड क्या है, या आपका राइजर क्या है और राइज क्या है, ये सारी चीजें आपको क्लियर करनी थी, मैंने बता दी आपको। अब देखो एक चीज और बता देता हूँ, किसी भी एक Staircase के अंदर मिनिमम तीन सीढ़ियां हो सकती हैं, स्टेप हो सकती हैं, और मैक्सिमम बारह आपके पास स्टेप होनी चाहिए। मैंने क्या बोला, किसी भी एक Staircase के अंदर आपके पास मिनिमम नंबर ऑफ स्टेप जो होनी चाहिए वो आपके पास तीन हो सकती हैं और मैक्सिमम आपके पास बारह हो सकती हैं, ये आपको ध्यान रखना है। क्या कह रहा हूं मैं, किसी भी एक Staircase के अंदर, किसी भी एक सीढ़ी के अरेंजमेंट के अंदर मिनिमम तीन स्टेप और मैक्सिमम बारह स्टेप होनी चाहिए अकॉर्डिंग टू आईएस कोड, ठीक है। एक और चीज सुनो, यहाँ पे एक बात लिखी हुई है, क्या बात लिखी हुई है देखें जरा, ये बात लिखी हुई है, इस लाइन को हटा देते हैं ताकि इजीली आपको समझ में आए। आपके पास एक लाइन लिखी हुई है कि नंबर ऑफ राइजर, जो नंबर ऑफ राइजर होते हैं वो number of tread minus one हो, प्लस वन होते हैं। क्या लिखा है, number of riser equals to number of tread plus one होते हैं। अच्छा ऐसा क्यों लिखा गया सर, सोच के देखते हैं एक बार कि ऐसा क्यों लिखा गया होगा। अब कोई बता सकता है कमेंट बॉक्स के अंदर कि number of riser equals to number of tread plus one क्यों लिखा गया है? कोई जल्दी से बताए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये वाला स्लाइड क्लियर करेंगे जल्दी से और उसके बाद फिर आगे वाले पॉइंट पर डिस्कस करेंगे। जल्दी से बताइए कि यदि हम लोग किसी जगह पे नंबर ऑफ राइजर की बात करें तो नंबर ऑफ राइजर आपका number of tread plus one के इक्वल क्यों होता है?
जल्दी से बताओ यार, कमेंट बॉक्स में बता सकते हो आप लोग कैसे हुआ और क्यों हो रहा है इस जगह पे ऐसा, आंसर क्यों आ रहा है इस जगह पे ऐसा, जल्दी से बताइए यार आप लोग। मतलब क्लियर तो है, वो तो मुझे समझ में आ गया कि आपको क्लियर है। अब ये बताओ ऐसा क्यों हो रहा है, मतलब कोई तो रीजन होगा यार इस चीज़ का जिस वजह से ऐसा हो रहा होगा। चलो मैं बताया तो आप लोग तो नहीं बताओगे, मुझे लग रहा है आप मजा नहीं आ रहा आज आपको। नेक्स्ट देखो, इस जगह पे देखो, यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, ग्राउंड फ्लोर पे खड़ा हूँ। लेट्स से इस जगह पे कॉज फर्स्ट ट्रेड इज फ्लोर। हाँ ये करा, बहुत बढ़िया बात भाई, एक स्टेटस सॉरी एस के स्टेटस, बहुत सही आंसर दिया भाई, बहुत बढ़िया आंसर दिया आपने, है ना, एकदम कंफ्यूज कंफ्यूजन क्लियर कर दी। लेकिन मेरी तो कर दी, लेकिन अब मैं आप लोगों की क्लियर करता हूँ जिन लोगों को बात क्लियरली समझ में नहीं आई। देखो जरा, ये क्या है आपके पास में, ये आपके पास में है ना, क्या है, ग्राउंड फ्लोर है, जहां पे हम लोग खड़ा है। कोई भी एक इंसान जिस जगह पे खड़ा हुआ है, ये आपका फर्स्ट फ्लोर यानी कि ग्राउंड फ्लोर है। और ये वाला जो है ना, ये आपका फाइनल फ्लोर है। फाइनल मतलब ये आपका आ, वो फ्लोर है जिस पर आप पहुंचना चाहते हो। तो आपने क्या किया, आपने यहां से चढ़ना शुरू किया और यहां पे आप उतर गए। तो हमेशा ध्यान रखना, हम जहां से चढ़ना शुरू कर रहे हैं उस फ्लोर को और जहां पे हम लोग उतर गए हैं उस फ्लोर को हम लोग कभी भी ट्रेड के अंदर काउंट नहीं करते हैं। क्या कह रहा हूं मैं, ट्रेड क्या होता है, जिस पर पैर रखा जाता है वो ट्रेड हो गया। आप बोलोगे सर फ्लोर पे ही पैर रखा है तो ट्रेड होगा क्या? नहीं होगा। क्या सर हम लोग जब लैंड करेंगे ऊपर, जब हम लोग पहुंच जाएंगे जहां मैं जिस फ्लोर पर मैं पहुंचना था, तो वहां पे भी हम लोग अपना पैर रख रहे हैं जमीन के ऊपर, तो क्या हम उसको भी ट्रेड कहेंगे? नहीं कहेंगे। ध्यान रखना, स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट कभी भी ट्रेड के अंदर काउंट बच्चे नहीं किया जाता है। क्या कह रहा हूं, स्टार्टिंग और एंडिंग जो फ्लोर है वो कभी भी आपका ट्रेड के अंदर काउंट नहीं होता। अब ध्यान से देखो एक बार, मैं आपको क्लियर कर देता हूं इस चीज को, ठीक है। मैं क्या करता हूं, आप लोगों को ना इस चीज को एकदम बढ़िया से क्लियर करता हूं ताकि समझ में आए सब कुछ। एक बात बताओ मुझे जरा ध्यान से, इस जगह पर देखो ये जो थोड़ा पिलर आ रखा है, लेकिन इसके साइड में एक आपको राइजर दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे ये रहा। तो ये राइजर नंबर मैं वन लिख दूं, इसको मैं राइजर नंबर टू लिख देता हूं, इसको मैं राइजर नंबर थ्री, ये आपका फोर, ये फाइव और ये सिक्स। कितने राइजर हुए? छह राइजर हुए टोटल। कितने राइजर हुए बच्चे जल्दी से बताओ, आपके पास कितने राइजर हुए? छह राइजर। दिख तो रहा है ना ये, मतलब छोटा तो नहीं हो, हो रहा है इस जगह पे। अच्छा सब कुछ दिखाई दे रहा है। कितने राइजर हुए जल्दी से बताओ। ये आपके पास में छह राइजर हो गए, one two three four five six, छह राइजर हो गए आपके पास। अब इस जगह पर यदि मैं दूसरे कलर से मान लो लिखता हूं क्या, ट्रेड के बारे में, क्या लिखता हूं, ट्रेड के बारे में। पहली बात देखो, हमें ग्राउंड फ्लोर को काउंट नहीं करना है, लैंडिंग को काउंट नहीं करना है। जरा देखते हैं, ये हो गया आपके पास में। इसको मैं ऐसे लिख देता हूं ए बी सी डी से, ए, उसके बाद में बी, या कलर से लिख देते हैं अलग कलर से, वन, ये आपके पास में हो गया टू, ये आपके पास में हो गया थ्री, ये आपके पास में फोर और ये फाइव।
जल्दी से बताओ क्या लिखा मैंने। मैंने लिखा है इस जगह पे good morning nature lover, good morning natural lover, okay भाई गुड मॉर्निंग। चलो तो मैंने क्या लिखा, कितने यहाँ पे राइजर है, देखो मैंने यहाँ पे लिख देता हूँ राइजर जो है इनको, सॉरी ट्रेड को, ट्रेड को तो मैंने लिखा हुआ है पिंक से, ट्रेड को मैंने लिखा हुआ है पिंक कलर से, ठीक है। और जो आपके पास में राइजर है, क्या है आपके पास में, जो आपके पास में राइजर है उन्हें मैंने लिखा हुआ है ग्रीन कलर से, ठीक है। राइजर को मैंने लिखा हुआ है किससे, ग्रीन कलर से। अब आप देख लो आराम से कि ट्रेड को मैंने पिंक कलर से लिखा है, राइजर को मैंने ग्रीन कलर से। किसी और को भी समझना है तो वापस से समझने की कोशिश कर लो। मैंने साहब ये लिखा आप लोगों के सामने कि सर जब हम लोग बात कर रहे हैं किसी एक Staircase के अंदर काउंटिंग की, तो ना तो आपका लैंडिंग जो होगी ना तो वो आपकी ट्रेड में काउंट की जाएगी, और ना ही आपके पास में जो आपका ग्राउंड फ्लोर है जिस, या फिर कोई भी फ्लोर है जिस पर हम लोग खड़े हुए हैं ना, उसको हम लोग क्या करेंगे इस जगह पर ट्रेड में काउंट करेंगे। तो ट्रेड के अंदर ना तो ये वाला हिस्सा काउंट किया जाएगा और ना ही ये वाला हिस्सा काउंट किया जाएगा। तो यहाँ पे कितने ट्रेड हुए ध्यान से देखेंगे तो ये येलो कलर वाले से देख लो, वन टू थ्री, देखो एक एरा ट्रेड, दूसरा एरा, तीसरा एरा, चौथा पांच, चौथा और एक पांचवा, पांच ट्रेड हुए। राइजर की बात करूंगा तो ये एक राइजर हो गया, ये एक राइजर, दूसरा, ये तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा, ये वाले को हम लोग ट्रेड में काउंट नहीं करेंगे। तो टोटल आपके पास में कितने हो गए वैल्यू, ट्रेड और गोइंग में क्या अंतर है? हाँ अरे मेरे बच्चे आपने तो पूरी मेहनत पे पानी फेर दिया। चलो शुरू से देख रहे हो क्या लेक्चर, उसके बाद भी ये कहानी सुनो एक बार क्या है, ध्यान से समझो और सुनो और बताओ मुझे, ध्यान से समझो सुनो और बताओ मुझे जल्दी से कि ट्रेड एक हिस्से का नाम है। सुनो ध्यान से, एक स्टेप के अंदर मैंने अभी बताया था, एक स्टेप के अंदर, एक सीढ़ी के अंदर ट्रेड जो है ना वो एक हिस्से का नाम है। क्या है ट्रेड? मैंने इस पे निशान लगाया, ट्रेड एक हिस्से का नाम है, लेकिन ट्रेड एक हिस्से का नाम है। रुक जाओ एक मिनट जरा, ऑरेंज कलर नीचे नहीं रहता, हमेशा ऊपर रहता है। क्या बोलती है पब्लिक? बन गया ना अपना प्राउड मूवमेंट, तिरंगा झंडा, ठीक है ओके। तो ये आप हमेशा ध्यान रखें क्या होता है। और ये लो, ये आपका बना दिया, ओके, अभी मजा आ गया। चलो अब मैं क्या बोल रहा था आप लोगों को, अपने पॉइंट पे आ जाता हूं। ट्रेड एक सीढ़ी के एक पार्ट का नाम है। क्या है? ट्रेड सीढ़ी के एक पार्ट का नाम है, लेकिन जो गोइंग है ना, ये दो ट्रेड के सॉरी दो राइजर के बीच की हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस की वैल्यू है, डिस्टेंस का नाम है। समझ में आ रहा है क्या है ये? तो एक तो आपके पास में डिस्टेंस है, एक आपके पास में हिस्सा है। इस पार्ट को तो ट्रेड बोलेंगे और इस डिस्टेंस को गोइंग बोलेंगे। सेम ऐसे ही इस पार्ट को तो राइजर बोलेंगे और इस डिस्टेंस को राइज बोलेंगे। बात आई कि नहीं आई समझ में? जल्दी से बताओ कमेंट बॉक्स में, ठीक है। आप समझ में आ गया होगा, ओके। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो मैं आपको क्या समझा रहा था यहाँ पे कि नंबर ऑफ जो आपके पास नंबर ऑफ द ट्रेड की जो वैल्यू है आपके पास, यहाँ पे देखो कितने आपके पास वो हुए ट्रेड 1 2 3 4 5, राइजर कितने हुए 1 2 3 4 5 6। तो यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ कि आपके पास जो नंबर ऑफ राइजर है, नंबर ऑफ राइजर जो है ना आपके पास में क्या है, नंबर ऑफ राइजर जो है that is equals to number of tread, number of tread plus 1, ये है आपके पास में। और यही उस जगह पर लिखा हुआ है, यही उस जगह पर एक जो पॉइंट लिखा हुआ है ना उसका मतलब यही है। ओके चलिए, तो यहाँ पे लिख दिया मैंने, जो एक्सप्लेन करना था कर दिया। अब आगे देखो आपकी स्लाइड में ये लिखा हुआ है कि नंबर ऑफ राइजर जो होता है, जो मैंने यहाँ लिखा नंबर ऑफ राइजर आपका number of tread plus 1 के इक्वल होता है। ये कहानी समझ में आई, गोइंग क्या है, ये सारी चीजें क्लियर समझ में आ गई होंगी। अब एक और चीज आपको बता देता हूँ, देखो जरा वो क्या होती है। ये जो आपके पास सीढ़ी होती है ना, इस सीढ़ी के नीचे, इस सीढ़ी के कौन सा कलर लिया जाए, लाल रंग ले लिया जाए। इस सीढ़ी के नीचे ना कई जगह पर आप लोगों ने इस तरीके की एक डिजाइन देखी होगी ऐसी, अब पता नहीं आप लोगों ने देखी है कि नहीं देखी, पर हाँ मैंने जरूर देखी है, ठीक है। आपने बहुत सारी जगहों पर ऐसी ना कुछ अच्छी स्टाइल की सीढ़ियाँ देखी होंगी, थोड़ा झुक के देखना अच्छे से तो दिख जाएगी आप लोगों को ना। इस तरीके की एक सीढ़ी वहां पे दिखाई देगी, मतलब सीढ़ी के नीचे इस तरीके का एक डिजाइन आपको दिखाई देगा, ऐसा डिजाइन कुछ है ना। सेम ऐसे ही यहाँ पे भी दिख सकता है आप लोगों को, ऐसे कुछ डिजाइन आपको दिखाई देगा। और इस डिजाइन को एग्जाम में पूछा जाता है कि भाई इसको हम लोग क्या कहते हैं, तो ये ना अपीयरेंस बढ़ाने के लिए, सीढ़ी की एक प्रीमियम लुक को बढ़ाने के लिए हम लोग कुछ इस तरीके का अरेंजमेंट करते हैं। और इस तरीके के इस अरेंजमेंट को हम लोग कहते हैं स्कॉटिया। क्या कहते हैं इसको? इसे हम लोग कहते हैं स्कॉटिया। क्या कहेंगे बच्चे? इसे हम लोग स्कॉटिया कहेंगे, ठीक है। यस सर देखा है, ओके वेरी नाइस। तो इसको हम लोग क्या कहेंगे? That is known as the scotia. Okay got it, clear है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हम लोग अपनी डेफिनेशंस को पढ़ रहे थे। अब मुझे लगता है आधी से ज्यादा डेफिनेशन तो मुझे पढ़ाने की भी जरूरत नहीं है, बस एक बार बताऊंगा। देखो Staircase क्या होता है समझ में आ गया, स्टेप क्या होता है समझ में आ गया। नेक्स्ट है आपके पास राइजर। तो राइजर क्या था आपके पास में? स्टेप के वर्टिकल मेंबर को राइजर कहते हैं। ट्रेड क्या है? स्टेप के हॉरिजॉन्टल मेंबर को हम लोग ट्रेड कहते हैं। नेक्स्ट क्या है सर? नोजिंग। नोजिंग क्या बताया था? Projecting part of the tread outside the riser. Tread का, ये ट्रेड है, ये राइजर है, ट्रेड का राइजर से आगे की तरफ निकला हुआ हिस्सा, देखो यहां पे होता तो नहीं दिख रहा था, यहां पे देखो ये आपके पास में क्या है, this is the riser, this is the riser, this is the tread. तो ट्रेड का, ट्रेड का राइजर से आगे की तरफ निकला हुआ हिस्सा, जो हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है, that is known as the, that is known as the nose. तो क्या बोलेंगे इसको? नोज बोलेंगे या नोजिंग कह सकते हो आप। अब आगे देखें, नेक्स्ट आपके पास क्या है, लाइन ऑफ नोजिंग क्या होती है? It is an imaginary line connecting the nosing points. Nosing points को मिलाने वाली जो आपके पास में एक, आ, क्या होती है, इमेजिनरी लाइन जो होती है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, लाइन ऑफ नोजिंग कहते हैं। वेरी नाइस। नेक्स्ट आपके पास में गोइंग। अभी गोइंग आपको बता दिया, गोइंग क्या है, दो कॉन्सिक्यूटिव राइजर के बीच की हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को, भाई ऑब्वियस सी बात है, जैसे एक राइजर आपका यहाँ पे है, एक राइजर आपका यहाँ पे है। इन दोनों के बीच की जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होगी उसे हम लोग क्या कहेंगे, गोइंग कहेंगे। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे हम लोग, तो राइज क्या है आपके पास, राइज अभी बता दिया, दो कॉन्सिक्यूटिव जो आपके पास ट्रेड हैं, एक ट्रेड एरा एक दूसरा ट्रेड एरा, इन दोनों ट्रेड के बीच की जो वर्टिकल हाइट है इसको हम लोग क्या कहेंगे, राइज कहेंगे। Vertical distance between two consecutive tread is called rise. Okay, next देखेंगे floor and landing are not considered, are are not considered as tread. अभी मैंने बताया था कि ना तो हम लोग फ्लोर को और ना ही लैंडिंग को हम लोग ट्रेड के अंदर काउंट नहीं करते। एज अ ट्रेड हम लोग कभी भी किसको काउंट नहीं करेंगे, हमेशा हम लोग ट्रेड को और राइज, सॉरी इसको फ्लोर को और लैंडिंग को, जिस फ्लोर से शुरू कर रहे हैं जिस फ्लोर पे एंड कर रहे हैं, दोनों को ही हम लोग ट्रेड में काउंट नहीं करते। इसीलिए आपके पास में नंबर ऑफ राइजर जो है number of tread plus one के इक्वल हो जाता है। समझ में आ गई कहानी आता, कोई दिक्कत है तो बताओ मुझे, मेरे हिसाब से तो कोई दिक्कत नहीं होगी किसी भी प्रकार की। अब इस पर आने से पहले ये लिखा हुआ है न्यूएल, अब एक बार पढ़ लेते हैं। चलो न्यूएल क्या चीज़ है। जब आपने सीढ़ी में चढ़ना चालू करते हो, जब आप एक Staircase में चढ़ना चालू करते हो तो वहां पे एक लार्ज डायमीटर का एक पोल लगा हुआ होता है, जिस पोल के थ्रू वो सीढ़ी स्टार्ट होती है। समझ में आ रहा है क्या कह रहा हूं मैं, ठीक है। तो एक सीढ़ी होती है जो जिस पोल के थ्रू स्टार्ट होती है, तो लिखा हुआ है vertical member of larger diameter at the starting point is called the newel. Newel क्या होता है, जब एक सीढ़ी में आप चढ़ना स्टार्ट करते हो तो स्टार्टिंग पॉइंट पर लार्ज डायमीटर का एक वर्टिकल पोल या मेंबर लगा होता है, जिसे हम लोग न्यूएल कहते हैं। इसे कुछ डायग्राम की हेल्प से समझने की कोशिश करेंगे। डायग्राम देखें, जब आप सीढ़ी में चढ़ना शुरू करते हो, सीढ़ी आपको दिखेगी, पहले आप यहाँ आओगे, फिर यहाँ आओगे, फिर यहाँ आओगे, इस तरीके से आगे चढ़ते हुए जाओगे। कैसे चढ़ोगे तो इसमें आप देख सकते हो ऐसे आप लोग चढ़ोगे। कहाँ गए वो, हाँ ये रहा। इसमें देख सकते हो आप लोग, यहाँ पे शायद आप लोगों को दिखाई दे रहा हो, उम्मीद कर रहा हूँ आप लोगों को दिख ही रहा होगा इस जगह पे। हाँ ये रहा। तो जैसे आप सीढ़ी में जब चढ़ोगे तो आप ऐसे चढ़ते हुए जाओगे, पहले यहाँ फिर यहाँ फिर यहाँ, इस तरीके से चढ़ते हुए जाओगे। ओके, ये चढ़ने का तरीका है, इस तरीके से चढ़ते हुए जाओगे। तो यहाँ पे जब चढ़ते हुए जाओगे तो आप लोगों को समझ में आएगा, क्या समझ में आएगा भाई, ये समझ में आएगा इस जगह पे कि इस जगह पर साइड में ना एक हैंडरेल टाइप एक डिजाइन होती है, साइड में एक रेलिंग टाइप लगी होती है, वो लकड़ी की हो सकती है, वो स्टील की हो सकती है, ठीक है, तो या पत्थर की भी हो सकती है। तो यहाँ पे आपको समझ में आएगा उस जगह पर स्टार्टिंग में ही एक वर्टिकल मेंबर लगा होता है लार्ज डायमीटर का, और उस लार्ज डायमीटर के वर्टिकल मेंबर को हम लोग कहते हैं न्यूएल। क्या कहते हैं, न्यूएल कहते हैं। और ऐसा ही एक और वर्टिकल मेंबर लास्ट में भी लगा होता है जिसे एंड पोस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, ये दिखाई दे रहा होगा आपको, स्टार्टिंग में जो लगा हुआ है इसको न्यूएल कहेंगे। लास्ट डाया का स्टार्टिंग में लगा हुआ जो आपके पास मेंबर होता है उसे हम लोग कहेंगे न्यूएल, और जो सबसे लास्ट में लगा रहेगा उसे हम लोग कहेंगे एंड पोस्ट। क्या कहेंगे, स्टार्टिंग वाले को न्यूएल कहेंगे और लास्ट वाले को एंड पोस्ट कहेंगे। ये बात भी समझ में आ गई, नई चीजें थी दोनों समझ में आ गई। तो इस देखो जरा वापस से आ जाते हैं हम लोग अपनी डेफिनेशंस में। डेफिनेशन में क्या लिखा होता न्यूएल के अंदर, Vertical member of the large diameter starting point is called the newel. अब इससे आगे देखते हैं, एक लिखा हुआ है यहाँ पे हो गया न्यूएल, उसके बाद लिखा हुआ है स्ट्रिंजर। स्ट्रिंजर क्या चीज है और एंड पोस्ट के बारे में भी हम लोग अभी बात करेंगे, ठीक है। तो एक तो यहाँ पे लिखा हुआ आपके पास में दिस वेल, एक मिनट रुकिए, ये थोड़ा सा शायद आगे पीछे तो नहीं हो गया जैसा फील हो रहा है, एक मिनट जरा देख लेते हैं, ये शायद हाँ थोड़ा आगे पीछे हो गया है, एक वैल्यू इसमें मुझे दिख नहीं रही है, एक स्लाइड इसमें मिस हो गई है, खैर कोई नहीं, उसको मैं बता दूंगा आपको, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो ये आपके पास न्यूएल समझ में आ गया। अब न्यूएल के साथ में मैं देखूंगा एंड पोस्ट की बात करूंगा। एंड पोस्ट क्या होगा, लास्ट वाला जो मेंबर होगा उसे हम लोग क्या कहेंगे, एंड पोस्ट कहेंगे, सेम ऐसे ही। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को इंक्लाइंड एक मेंबर दिखाई दे रहा होगा, इंक्लाइंड एक मेंबर दिखाई दे रहा होगा। कौन सा मेंबर बात करूं मैं, ये जो आपका इंक्लाइंड ये वाला जो मेंबर जा रहा है, ये मेंबर, इस, इस मेंबर को हम लोग क्या कहेंगे, इंक्लाइंड जो आपके पास में मेंबर जा रहा है इसे हम लोग हैंडरेल कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, इसे हम लोग हैंडरेल कहते हैं, जिसको हम लोग पकड़ के इजीली अपनी सीढ़ियों में ऊपर चढ़ रहे होते हैं। That is known as the handrail. Okay sir, उसका बैच में स्टील स्ट्रक्चर एस्टिमेशन कॉस्टिंग कब से स्टार्ट होगी, सेमेस्टर में हेल्प हो जाएगी सर, जल्दी स्टार्ट करा दो प्लीज। यार आपको प्लानर मिल गया होगा, अलग-अलग फैकल्टीज अपने अपने टाइम सूटेबिलिटी के अकॉर्डिंग कि उनका अलग-अलग बैचेस के अंदर उनकी क्लासेस चल रही होती है, उसके अकॉर्डिंग वो डिसाइड करते हैं। तो मैं इसको ऐसा नहीं कर सकता कि जल्दी शुरू करा दूं या बाद में, तो मैं उम्मीद करूंगा, लेकिन कोशिश करेंगे कि आप लोगों के लिए, आ, कुछ चीज़ें अरेंज हो पाएँ, ज़्यादा बेहतर हो पाए। मैं टीम से बात कर लूँगा, ठीक है। चलिए, तो ये जो आपके पास में इंक्लाइंड मेंबर होता है ना, इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग कहते हैं हैंडरेल। क्या बोलेंगे इसको, हैंडरेल बोलेंगे। और यहीं पर इस सीढ़ी के अंदर ही आप लोगों को ये तो लार्ज डाया के मेंबर दिखाई दे रहे हैं, जिनको हम लोग क्या बोल रहे हैं, न्यूएल बोल रहे हैं। स्टार्टिंग वाले को न्यूएल और लास्ट वाले को एंड पोस्ट बोलेंगे। लार्जर डाया का भी मैंने बताया, जो लार्ज, लार्जर डाया का जो वर्टिकल मेंबर है, स्टार्टिंग वाले को न्यूएल और लास्ट वाले को एंड पोस्ट कहेंगे। अब बीच की जो इंक्लाइंड डिस्टेंस, इंक्लाइंड जो मेंबर है, इसे हम लोग क्या कहेंगे, that is known as the handrail. अब देखो ये समझ में आ गया, चलो हैंडरेल क्या है। अब हैंडरेल के बाद में इस जगह पर जो वर्टिकल मेंबर्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छह, ये जो कुछ दिखाई दे रहे हैं, और भी हो सकते हैं, बहुत सारे हो सकते हैं। तो इस ये जो वर्टिकल मेंबर होते हैं, जो कहां से कहां है आपके पास, इस हैंडरेल से एक तरफ से इस हैंडरेल से कनेक्ट है और दूसरी तरफ इस स्टेप के कॉर्नर से कनेक्ट होते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा इस चीज को। तो, तो इस कम डाया के, ये तो था लार्ज डाया का स्टार्टिंग में, और बीच में आपने देखा होगा कम कम डायमीटर के पतली पतली लोहे की या लकड़ी की या फिर हो सकता है, अ, आपके पास में स्टील की क्या लगी होती है, रॉड लगी होती है, या फिर कह सकते हो उनको मेंबर्स लगे होते हैं। तो इन कम डाया के पतले मेंबर्स को हम लोग क्या कहते हैं, इनको हम लोग कहते हैं बेलूस्टर। क्या कहते हैं भाई, इनको कहते हैं सर हम लोग that are known as a baluster.
पढ़ लेना ध्यान से, एग्जाम में सब क्वेश्चन आते हैं। इसको क्या कहेंगे हम लोग? बेलूस्टर कहेंगे इसको हम लोग, ठीक है। तो क्या समझ में आया? देखो अगर ध्यान से देखोगे जो लोहे की अरेंजमेंट होती है, मतलब एक तो होती है सीढ़ी चढ़ने वाली, एक उसके साइड में अरेंजमेंट लगा होता है जिसको पकड़ के आप चढ़ रहे होते हो। उस पकड़ के चढ़ने वाले अरेंजमेंट को हम लोग क्या कहते हैं? हम लोग कहते हैं हैंडरेल। अब देखो हैंडरेल के चार पांच हिस्से हैं। सबसे पहली बात, जो स्टार्टिंग का लार्जर डाया का जो मेंबर होगा उसे हम लोग कहेंगे न्यूएल, और जब सीढ़ी जहां पे खत्म होगी वहां पर जो लार्जर डाया का मेंबर एक और लगा हुआ है उसे कहेंगे एंड पोस्ट। और इस लार्जर डाया के मेंबर से दूसरे लार्जर डाया के मेंबर को आपस में कनेक्ट करने वाली जो इंक्लाइंड डिस्टेंस होगी, ओके, हाँ वेरी नाइस, जो इंक्लाइंड डिस्टेंस होगी, इंक्लाइंड जो मेंबर होगा उसे हम लोग कहेंगे क्या? That is the handrail. और हैंडरेल और सीढ़ी के आपस में इंटरमीडिएट जो मेंबर्स कनेक्ट होंगे, कम डायमीटर के या पतले मेंबर्स जो कनेक्ट होंगे उन्हें हम लोग बेलूस्टर कहेंगे। तो ये चार से पांच चीजें पता होनी चाहिए। एक और बात बता देता हूं, स्टार्टिंग और एंड पॉइंट के ऊपर जो आपके पास में स्टार्टिंग मेंबर है और जो लास्ट मेंबर है, दोनों के ऊपर जो आपके पास एक कैप लगी होती है, या फिर आपने देखा होगा उसमें बॉल लगी होती है, जो लार्जर डाया का मेंबर है उसके ऊपर एक बॉल लगी हुई है, उसे न्यूएल कैप कहते हैं और लास्ट वाले को एंड कैप कहेंगे। जैसे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये जो बॉल आपकी लग रही है इसे हम लोग कहते हैं न्यूएल कैप यहाँ पे, और जब यहाँ पे इसकी बात करोगे तो इसको कहेंगे एंड पोस्ट कैप। क्या कहेंगे? That is the end post cap. ठीक है भाई, क्लियर है सभी को? यहां तक की बात एकदम क्लियर हो गई होगी, गॉट इट ना? चलिए वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। आगे बात करेंगे नेक्स्ट पॉइंट की। तो देखो पहले जरा यहां तक तो हमने पढ़ लिया था, अब नेक्स्ट पॉइंट आपके पास क्या है? नेक्स्ट पॉइंट आपके पास लाइन ऑफ नोजिंग, अच्छा ये तो हमने पढ़ लिया। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है आपके पास स्ट्रिंजर क्या होता है? स्ट्रिंजर क्या है आपके पास में? ये वो मेंबर है जिसके ऊपर Staircase रेस्ट करता है। अच्छा ये कौन सा मेंबर है जरा डायग्राम में देखते हैं। इसमें देखें जरा, यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा ये पूरा का पूरा जो अरेंजमेंट है Staircase का, ये एक आरसीसी के मेंबर के ऊपर रेस्ट करता है। क्या करता है? ये आपका पूरा का पूरा अरेंजमेंट आरसीसी के एक मेंबर के ऊपर रेस्ट करता है, जिस मेंबर को हम लोग कहते हैं स्ट्रिंजर। यहाँ पे लिखा हुआ है, ध्यान से पढ़ेंगे तो एक आरसीसी का एक ऐसा मेंबर जिसके ऊपर पूरा का पूरा आपका Staircase का अरेंजमेंट रेस्ट करता है, इस अरेंजमेंट को ही हम लोग क्या कहते हैं? Staircase कहते हैं, सॉरी इसको हम लोग क्या कहते हैं? स्ट्रिंजर कहते हैं। चलिए आगे वाली डेफिनेशन पे आ जाएंगे जरा हम लोग। नेक्स्ट क्या डेफिनेशन है आपके पास? दैट इज द, यहाँ पे लिखा हुआ है वेस्ट, और एक लिखा हुआ है इस जगह पे पिच, पिच के बाद में आपका लिखा हुआ है नेक्स्ट पॉइंट फ्लाइट, और फ्लाइट के बाद लिखा हुआ है लोडिंग। चलो एक एक करके समझते हैं जरा ध्यान से, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है सारी चीजें। एग्जाम में सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो इनके नाम से ही पूछे जाते हैं, मतलब जो इनकी डेफिनेशन मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ वहां से आपको मोस्ट ऑफ द अच्छे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। चलिए आगे लिखा हुआ है वेस्ट क्या होती है। वेस्ट का मतलब हो गया थिकनेस किसी चीज की।
अभी जो स्ट्रिंजर था अभी आपके पास में, स्ट्रिंजर जो मैंने आपको बताया, स्ट्रिंजर क्या हुआ, एक आरसीसी का मेंबर जिसके ऊपर पूरा का पूरा आपका Staircase रेस्ट करता है, उसे हम लोग स्ट्रिंजर कहते हैं। और वेस्ट क्या चीज है, वेस्ट मतलब किसी भी एक आरसीसी मेंबर की जो थिकनेस होती है, उस किस आरसीसी मेंबर की, उस आरसीसी मेंबर की जिसके ऊपर पूरा का पूरा आपका Staircase रेस्ट कर रहा है, उसे हम लोग क्या कहेंगे, वेस्ट कहेंगे, उसकी कमर कहेंगे। जैसे आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो, जैसे आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो इस डायग्राम के अंदर कि ये तो आपके पास क्या है, एक स्ट्रिंजर है, आरसीसी का एक मेंबर है, और इस आरसीसी के मेंबर की यहाँ पे एक आपको दिखाई दे रही होगी एक थिकनेस को ऐसे शो कर रखा है और बीच में लिखा हुआ है यहाँ पे वेस्ट। क्या लिखा हुआ है आपको पता नहीं, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा। ये जो इसकी थिकनेस है ना, ये थिकनेस, इसको हम लोग बोलते हैं वेस्ट। क्या बोलते हैं इसको, that is known as the waist. तो आपको वेस्ट समझ में आ गई। ओके, अब देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट और क्या चीज हो सकती है। नेक्स्ट लिखा हुआ है सर पिच। अब पिच क्या होता है, जैसे कोई भी एक सीढ़ी है, जैसे कोई भी एक सीढ़ी है, तो देखो समझ में आ गया ना आपको। अब देखो कोई भी एक सीढ़ी है, मान लो फॉर एग्जांपल ये है, एक रफ डायग्राम मैं आपके लिए बना रहा हूँ, ठीक है। मान लो एक रफ डायग्राम है, ये मैंने एक सीढ़ी बना दी, ओके, एक सीढ़ी बना दी, एक रफ डायग्राम है, और यहाँ से आपका ऐसे चल रहे थे हम लोग, ओके, ये एक Staircase है। अब इस सीढ़ी के अंदर हॉरिजॉन्टल के साथ, ये आपका क्या था, this is the horizontal, this is the horizontal. तो हॉरिजॉन्टल के साथ में जब एक Staircase आपका ये एंगल बनाती है, उस थीटा एंगल को ही हम लोग बोलते हैं पिच। क्या बोलते हैं बच्चे, इसको हम लोग बोलते हैं पिच। और इसकी जो वैल्यू है वो इसमें बता रखा है 25 डिग्री से ज्यादा होनी चाहिए या बराबर होनी चाहिए, और वहीं पे 40 डिग्री से कम या उसके बराबर हो सकती है, ठीक है, समझ में आया। तो क्या क्या वैल्यू लिखी हुई है, ध्यान से पढ़ो इसको भी। ये लिखा हुआ है आपके पास कि पिच के बारे में जब बात करेंगे, इट्स द एंगल, ये एक एंगल होता है between the slope of the staircase, staircase के स्लोप के बीच में और हॉरिजॉन्टल के बीच में। कितना सिंपल है, ये एक इंक्लिनेशन होता है, ये एक आपके पास में वैल्यू क्या होती है भाई, 40 होता है, 45 नहीं होता सन्नी सागर, इट्स नॉट 45, इट्स 40, 25 टू 40, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो मैंने बोला कि it's the angle between slope of the staircase, staircase के स्लोप और हॉरिजॉन्टल के बीच में जो एंगल बनता है उसे पिच कहते हैं। और ये जो पिच आपके पास में वैल्यू जो आ रही है आपके पास, दैट इज द 25 डिग्री से ज्यादा या बराबर हो सकता है और 40 डिग्री से कम या उसके बराबर होना चाहिए। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। यहाँ पे लिखा हुआ है इंक्लिनेशन एंगल 25 से 40 तक चलता है, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत ज्यादा बार पूछा जा चुका है। जितने भी नोमेनक्लेचर बता रहा हूँ सब एग्जाम के अंदर कई बार पूछे जा चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। फ्लाइट क्या होती है, क्या कह रहा हूं मैं, फ्लाइट क्या होती है तो उसको समझते हैं एक बात। ये एक वो डिस्टेंस होती है जो कि एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर तक हमेशा कंसीडर की जाती है। तो क्या लिखा हुआ है इसमें, it is a distance occupied by moving from one floor to another floor. एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर तक जाने में जितनी दूरी हम लोग तय करते हैं उसे हम लोग एक फ्लाइट कहते हैं। बात क्लियर है, समझ में आ रही है? अब बस ये जो फ्लाइट है ना, ये इंक्लाइंड चल रही है, ध्यान से समझ रहे हो, ये कैसी चल रही है। सीढ़ी में आप चढ़ गए हो, सीढ़ी चढ़ते चढ़ते आप जा रहे हो, तो वो जो डिस्टेंस ट्रेवल कर रहे हो ना आप, वो कैसे ट्रेवल कर रहे हो, इंक्लाइंड डिस्टेंस ट्रेवल कर रहे हो। तो उस इंक्लाइंड ट्रेवल डिस्टेंस को हम लोग क्या कह रहे हैं, फ्लाइट कह रहे हैं, या फिर उस डिस्टेंस को जो हमने चली एक सीढ़ी के अंदर उसे हम लोग फ्लाइट कह रहे हैं। तो भाई स्ट्रिंजर समझ में आया कि वो आरसीसी मेंबर जिसके ऊपर पूरा का पूरा आपका Staircase रेस्ट कर रहा है उसे हम लोग स्ट्रिंजर कहेंगे। और उस आरसीसी मेंबर की जो थिकनेस होती है उसे हम लोग वेस्ट ऑफ द स्ट्रिंजर या वेस्ट ऑफ द Staircase कहेंगे। उसके बाद में पिच क्या होगा, तो inclination angle between the slope of the staircase and the horizontal, इनके बीच में जो एंगल बनेगा उसको हम लोग पिच कहेंगे। और इसकी जो वैल्यू है 25 से 40 के बीच में वेरी करती है। फ्लाइट आपको समझ में आ गया। अब आ गई लोडिंग की बात। लोडिंग समझना, यहाँ लिखा हुआ है कि जब कभी भी आप लोग अपनी Staircase में चल रहे हो, मान लो फॉर एग्जांपल क्या हुआ, ऐसा कई बार आपने देखा होगा, आपने Staircase में चढ़ना चालू किया, चढ़ना चालू किया, आप लोग मान लो यहाँ पर आ गए। अब इस जगह से जैसे मान लो मैं मैंने एक सीढ़ी थी, अब उसमें यहाँ पे ऐसे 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 चढ़ना चालू किया, मैं पहुंच गया। अब मुझे इस तरफ चलना है, लेकिन अभी तक सीढ़ी खत्म नहीं हुई है। तो सीढ़ी जब कई बार आपने देखा होगा 90 डिग्री पर टर्न हो जाती है, कई बार 180 डिग्री पर घूम के टर्न हो जाती है। बहुत सारे अलग अलग तरीके की सीढ़ियां जिनको हम अभी आगे देखेंगे। तो अलग अलग साइज जो अलग अलग टाइप की जो सीढ़ियां होती हैं वो अलग अलग तरीके से क्या करती हैं, Staircase में एग्जिस्ट करती हैं। तो अगर आपने मान लो Staircase में आपने डायरेक्शन चेंज करी, तो डायरेक्शन चेंज करते टाइम आपने देखा होगा एक बड़ा एक स्टेप आता है, ठीक है। जैसे मैं चढ़ता जा रहा हूँ सीढ़ी में, चढ़ने के बाद एक बड़ा स्टेप आएगा और वो हमें डायरेक्शन चेंज करने में हेल्प करता है। तो जहां पे हमने डायरेक्शन चेंज करी, जो बड़ा वाला जिसको हम लोग गांव में सिड्डा बोलते हैं और कई गांव में उसको चौका बोला जाता है, क्या बोला जाता है, चौका, ठीक है। आप बताओ आपके गांव में क्या बोला जाता है, आपके घरों में, आपके शहर में उसको क्या बोलते हैं भाई। तो उस चौके के ऊपर खड़े होकर हम लोग डायरेक्शन, जैसे हम लोग इधर जा रहे हैं, जैसे हमें इधर जाना लग, अब हमें इधर जाना है डायरेक्शन लेके Staircase में, तो हमने इधर मुड़े, तो उसके लिए हमें जिस जगह पे खड़े होकर मुड़े, मतलब जिस चौके के ऊपर खड़े होकर मुड़े, उसे हम लोग कहते हैं लोडिंग। क्या बोलते हैं उसको, लोडिंग। तो लोडिंग क्या है, Staircase के अंदर ये एक हॉरिजॉन्टल मेंबर होता है और at the end of the turning point, ये टर्निंग पॉइंट के एंड पर लगा हुआ होता है, ठीक है। बात क्लियर समझ में आई। चलिए डायग्राम में वापस से आता हूं। तो ये डायग्राम है आपका, इसमें समझने की हम लोग कोशिश करेंगे। और इसमें देखो क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर आप लोगों के पास जैसे इस सीढ़ी थी, इस सीढ़ी में मान लो यहाँ पे हम लोग रेस्ट कर रहे हैं, अगर सीढ़ी यहाँ पे खत्म हो चुकी है, क्या कह रहा हूं, अगर सीढ़ी यहाँ पे खत्म हो चुकी है इस जगह पर, तो इसे हम लोग डायरेक्टली लैंडिंग कह देंगे, ठीक है। लेकिन सीढ़ी यहाँ पे खत्म ना होकर यहाँ से और आगे की तरफ बढ़ गई, लेकिन उसने अपनी डायरेक्शन चेंज कर ली। देखा होगा सीढ़ी में चलते चलते सीधा चले, फिर उसके बाद राइट हैंड मुड़ना है, ठीक है। तो उससे हम लोग जहां पे हम लोग बीच में ब्रेक आया, मतलब एक फ्लाइट ये थी सीधे चले, फिर आपके पास 90 डिग्री पर ऐसे मुड़ गई वो फ्लाइट और ऊपर जा रही है, ठीक है। तो जिस जगह पर डायरेक्शन मुड़ते टाइम जो हमें एक स्क्वायर शेप की सीढ़ी दिखाई देती है उसे हम लोग कहते हैं लोडिंग। लोडिंग समझ में आ गई थी। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, एक एक करके और समझते हैं चीजों को। चलिए लोडिंग आपको समझ में आ गया। अब लोडिंग के बाद में जो अपना नेक्स्ट पॉइंट है वो देखते हैं एक बार, दैट इज द हेडरूम। क्या है आपके पास? That is the headroom. अब हेडरूम क्या चीज है? हेडरूम देखो लिखा, लिखा हुआ है, it is the vertical distance between the under surface of landing and upper surface of the floor. अब इसमें बोला गया है, जैसे मान लो ये आपके पास में कोई सीढ़ी थी, जस्ट अभी हम लोग पढ़ रहे थे, ये रही। अब ये जो सीढ़ी थी इसका लोअर सरफेस कौन सा है? ये रहा। इसका जो लैंडिंग सरफेस है वो कहाँ है? ये रहा। मतलब जहां यहां से हमने स्टार्ट किया और यहां पे हमने खत्म कर दिया। तो इन दोनों पार्ट के बीच की जो वर्टिकल हाइट है, क्या है, जो वर्टिकल हाइट है, इसे हम लोग कहते हैं हेडरूम। मेरे हिसाब से तो क्लियर समझ में आ गया होगा कि what is the meaning of the headroom, क्या है वो हेडरूम का मतलब क्या है। तो मैंने क्या बोला, upper surface of the starting या फिर ग्राउंड फ्लोर लेवल और जो आपके पास लैंडिंग है उसका जो बॉटम पार्ट है उनके बीच की जो वर्टिकल डिस्टेंस है उसे हम लोग क्या कहते हैं, that is known as the headroom. और हेडरूम के लिए एक यहाँ पे वैल्यू भी दी गई है। तो हेडरूम की जो वैल्यू होती है वो कभी भी 2.1 मीटर से या तो कम होनी चाहिए या उसके बराबर होनी चाहिए। ठीक है, क्या लिखा हुआ है आपके पास, एटलीस्ट उससे या तो ये जो वैल्यू है आपकी, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, एक मिनट रुके, डायग्राम में आओगे ना जब आप, तो आपको सारी चीजें लिखी हुई है क्लियरली वहां पे भी। यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपके पास ये वैल्यू 2.1 मीटर से कम नहीं होनी चाहिए, या तो उससे ज़्यादा होनी चाहिए या उससे कम होनी चाहिए, सॉरी या तो उससे ज़्यादा होनी चाहिए या उसके बराबर होनी चाहिए, लेकिन कभी भी 2.1 मीटर से कम नहीं होनी चाहिए, एटलीस्ट इतनी तो होनी चाहिए। अदरवाइज क्या होगा, जो सीढ़ियां हैं आपके पास उनका प्रोपोर्शनिंग आप सही से नहीं कर पाओगे। भाई कमेंट बॉक्स एकदम रुका हुआ है, क्या चक्कर है? आप कमेंट बॉक्स में मैंने पूछा था कि आपके गांव में उसको क्या कहते हैं जिसके ऊपर खड़े होकर के आप लोग क्या करते हो, जिसके ऊपर खड़े होकर आप लोग डायरेक्शन चेंज करते हो सीढ़ी के अंदर, उसको क्या कहते हैं आपके गाँव में, शहर में। ठीक है, तो ये हम लोग बात कर रहे थे, तो ये बात समझ में आई आपको। अब देखो आगे अगर मैं बात करूँ इस जगह पे तो ये वाला पॉइंट क्लियर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं नोमेनक्लेचर क्या पूछा जा रहा है आपसे। नेक्स्ट है आपके पास में स्कॉटिया। तो स्कॉटिया मैं आपको बता देता हूं कि increase the appearance of the staircase, staircase की अपीयरेंस को बढ़ाने के लिए हम लोग जिस मेंबर का इस प्ले, प्लेसिंग करते हैं नोजिंग के नीचे, उसको हम लोग स्कॉटिया बोलते हैं। और स्कॉटिया मैं आपको इस डायग्राम में समझा चुका हूँ। कौन से डायग्राम में सर? मैं आपको इस डायग्राम में समझा चुका हूँ। ये जो पार्ट है इसे हम लोग रेड पार्ट जो दिखाई दे रहा है इसे ही हम लोग स्कॉटिया कहते हैं। ये मैंने लिख भी रखा है यहाँ पे, that is known as the scotia. क्या कहेंगे बच्चे इसको? स्कॉटिया कहेंगे। चलिए आगे बढ़ जाए हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो देखते हैं एक बार नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपके पास, एंड दैट is, ये रहा आपके पास नेक्स्ट पॉइंट। ये लिखा हुआ है कि गोइंग और राइजर, गोइंग और राइजर दोनों मिला के लगभग 400 से 450 एमएम के होते हैं। क्या लिखा है? गोइंग और राइजर, यदि मैं मिलाता हूं इसको, गोइंग का मतलब क्या हुआ, ये देखो सीढ़ी थी, ये रही आपके पास सीढ़ी, ठीक है। तो गोइंग कौन सी डिस्टेंस होती है आपके पास में, गोइंग आपके पास में ये वाली डिस्टेंस है, ये रही गोइंग, ठीक है, इसको मैं जी लिख देता हूँ। और ये आपके पास में ये वाले पार्ट को बढ़ाओ, ये वाले पार्ट को बढ़ाओ, तो ये आपके पास कौन सा है, दिस इज द राइज। तो गोइंग और राइज मतलब ये वाली डिस्टेंस और वर्टिकल डिस्टेंस, एक सीढ़ी की हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों डिस्टेंस को टोटल मिलाओगे तो ये आपके पास में कितना है, 400 से 450 एम एम डिस्टेंस को ट्रेवल करता है, ठीक है। आगे एक और चीज लिखी है कि टू टाइम्स ऑफ राइजर जो होता है आपके पास वो भी 400 से 450 एम एम आपका होता है जनरली, ठीक है। ये सारी बातें लिखी हुई है। फिर नंबर ऑफ स्टेप की बात करोगे in the in one flight, इसमें लिखा हुआ है number of step in one flight, एक फ्लाइट के अंदर, एक फ्लाइट के अंदर आपके पास मिनिमम नंबर, एक फ्लाइट का मतलब समझते हो, एक फ्लाइट का मतलब है कंप्लीट एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर तक जाने में हमें टोटल जो डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है, करनी पड़ रही है, उसे हम लोग फ्लाइट बोलते हैं। और उस फ्लाइट के अंदर टोटल नंबर ऑफ स्टेप्स कितने होने चाहिए, तो मिनिमम तीन हो सकते हैं और मैक्सिमम बारह हो सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपके पास width of the staircase, staircase की विड्थ क्या होती है, तो रेजिडेंशियल बिल्डिंग के लिए आपके पास जो विड्थ है वो 80 सेंटीमीटर से कम नहीं होनी चाहिए, और यदि आपके पास कॉमर्शियल बिल्डिंग है तो इसकी एक मीटर होनी चाहिए। मतलब कॉमर्शियल बिल्डिंग में जो सीढ़ियां हैं वो ज़्यादा चौड़ी बनाई जाती हैं क्योंकि वहाँ पे नंबर ऑफ एस्केप्स जो होते हैं वो ज़्यादा होते हैं, मतलब कि ज़्यादा लोग एक साथ ऊपर नीचे जा, जा रहे होते हैं क्योंकि ऑफिस के अंदर लगातार आना जाना जो है एम्प्लॉयज़ का चलता रहता है इस कारण से। और दूसरा रेजिडेंशियल के अंदर आपके पास अस्सी सेंटीमीटर तक वैलिड है क्योंकि आपके पास इससे कम नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि अस्सी सेंटीमीटर तो एटलीस्ट चौड़ाई रखो ताकि क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग लगातार आएंगे जाएंगे नहीं, लेकिन फिर भी इतनी रिक्वायरमेंट पड़ जाती है, ठीक है। चलिए समझ में आ गई, यहाँ तक, यहाँ तक क्लियर है बात। ओके नेक्स्ट देखते हैं एक बार, ये हमने पढ़ लिया। अभी हम लोग टाइप ऑफ Staircase को समझने की कोशिश करेंगे इस जगह पे, ठीक है। अच्छा इससे पहले एक और पॉइंट मुझे बताना है, ये रहा, यहाँ पे एग्जाम में क्वेश्चन आता है भाई, क्या आता है सर कि in case of straight staircase, straight staircase के केस में नंबर ऑफ ट्रेड जो होता है वो number of riser minus one होता है, या फिर उल्टा लिख दो कि नंबर ऑफ राइजर जो होते हैं number of tread plus one, उल्टा लिख सकते हो आप इसको। ये स्ट्रेट Staircase के केस में है। कैसे सर, देखो जरा देखते हैं। मान लो आपके पास में एक Staircase थी जो ऐसे मुड़ रही है, क्या हो रहा है, जो ऐसे मुड़ रही है, ठीक है, मैं समझाने की कोशिश करता हूं। एक तो ये केस है और एक है आपके पास में ये वाला केस है। इसमें क्या हुआ सर, देखो ये आप फ्लोर पर थे, ये आपका फ्लोर है, फ्लोर ग्राउंड फ्लोर है, और ये आपका यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ये आपके पास यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर आ जाएगा। अब मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे सीढ़ियाँ लगी हुई हैं, यहाँ पे क्या लगी हुई हैं, सीढ़ियाँ लगी हुई हैं, इन पे मैं चढ़ता हुआ जा रहा हूँ और फर्स्ट फ्लोर पे पहुंच गया। तो ना तो आप इस वाले मेंबर को, ना तो आप इस वाले मेंबर को, कौन से वाले को, इस वाले को, ना ही आप इस वाले को, दोनों को आप ट्रेड में काउंट नहीं करते हो। तो आपके पास यहाँ पे जो नंबर ऑफ स्ट्रेट फ्लाइट के केस में, ये स्ट्रेट फ्लाइट का केस है, इसके अंदर नंबर ऑफ ट्रेड जो होते हैं number of riser minus one होते हैं। जैसा कि मैंने इसमें आपको दिखाया था मेन डायग्राम के अंदर जब आपने पढ़ा था तो मैंने आपको बताया भी था उस जगह पे कि यहाँ पे ये जैसे मैं आपको ट्रेड को दिखा रहा हूँ पिंक कलर से और राइजर को दिखा रहा हूँ ग्रीन कलर से, तो राइजर आपके पास छः है और आपके पास में जो ट्रेड है वो पांच है। इसका मतलब हुआ या तो ऐसे लिख दो कि number of tread equals to number of riser minus one, या लिख दो number of riser equals to number of tread plus one, कैसे भी आप इसको लिख सकते हो। अब यहाँ पे यही सेम चीज को मैं ऐसे समझाऊं, ये तो क्लियर समझ में आ गया, लेकिन मान लो इसी जगह पर अगर आपके पास में एक कंडीशन होती कि सर मान लीजिए आपके पास पहले आप यहाँ से चढ़ना शुरू करा आपने, तो यहाँ पे आपके पास में क्या होगा, ग्राउंड फ्लोर होगा आपका, ठीक है। क्या होगा, एक थोड़ा ठीक कर लेते हैं इसको, थोड़ा रफ कर देता हूँ यहाँ तक इसको, हाँ ठीक है। अभी तो मान लो आपके पास में क्या था सर, यहाँ पे आपका ग्राउंड फ्लोर था, ये आपका ग्राउंड फ्लोर है, तो इसको ग्राउंड फ्लोर को तो आपको कंसीडर करना नहीं है, और ना ही आप लोग फाइनल जो आपका ये जिस फ्लोर पर आप पहुंच जाओगे ये आपका फर्स्ट फ्लोर है, ठीक है। जरूरी थोड़ी है ना कि सीढ़ियां हमेशा सीधी जाएंगी, सीढ़ियां हमेशा आपके पास में कैसी हो सकती हैं, 90 डिग्री पे भी हो सकती हैं। तो यहाँ पे आपके पास में क्या आता है, बीच में एक चौका आता है, चौका इसको क्या बोलते हैं, that is known as the loading. क्या बोलते हैं इसको, लोडिंग बोलते हैं। तो देखो भाई आपके पास क्या होगा पता है, यहां से आपने चढ़ना शुरू किया, वन टू थ्री फोर, मान लो कुछ सीढ़ियां ऐसे के पे, ऐसे आप चढ़ते हुए चढ़ते हुए यहाँ तक पहुंच गए आप। उसके बाद आपने डायरेक्शन चेंज करी, फिर आपके बाद चलते रहे आप, चलते रहे चलते रहे। तो पता है क्या होगा, इस बार आपके पास में दो जगह नहीं होंगी, यहाँ पे तो दो जगह थी जिनको आपको किसमें काउंट नहीं करना था, आपको ट्रेड में काउंट नहीं करना था, लेकिन यहाँ पे तीन जगह, यहाँ पे कितनी जगह, एक और एक दो जगह, और दो जगह जब भी कभी होंगी तो उसमें से एक जो आपके पास वैल्यू है किसकी, आ, इसकी ट्रेड की, ट्रेड की एक वैल्यू कम हो जाएगी, जहां पर तीन होंगी वहां दो वैल्यू कम हो जाएंगी। कैसे हुआ सर, कैसे समझाने का तरीका है बस, ये आपके पास ग्राउंड फ्लोर है, ये फर्स्ट फ्लोर है और ये लोडिंग है। ना तो ग्राउंड फ्लोर को, ना फर्स्ट फ्लोर को, ना ही लोडिंग को हम लोग कभी भी किसमें काउंट करेंगे, आपके पास ट्रेड में काउंट नहीं करेंगे। और जब इसको ट्रेड में काउंट नहीं करेंगे तो यहाँ पर भी आपके पास एक ट्रेड कम हो जाएगा। तो ओवरऑल कितने ट्रेड कम होंगे, यहाँ पे दो ट्रेड कम होंगे। यहाँ पे ओवरऑल कितने ट्रेड कम होंगे, एक ट्रेड कम होगा। एंड दैट्स वाई इस जगह पर आप लिखा हुआ है in case of one loading, यदि वन लोडिंग दिया हुआ है आपके इस सिचुएशन यहाँ पे आपके पास, तो आपके पास जो वैल्यू है, मतलब क्योंकि दो फ्लाइट होंगी Staircase के अंदर, एक यहां से यहां चल रही होगी एक फ्लाइट और दूसरी फ्लाइट यहां से यहां चल रही होगी आपकी, ठीक है। तो इस केस में आपके पास नंबर ऑफ ट्रेड की जो वैल्यू है number of riser minus two ली जाएगी। मेरे हिसाब से क्लियर समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखते हैं नंबर ऑफ राइजर। यदि मान लो मुझे नंबर ऑफ राइजर ही निकालने की एक फ्लोर में कितने नंबर ऑफ राइजर हैं, राइजर समझ में आ रहा है। राइजर का मतलब हुआ, देखो डायग्राम से, राइजर का मतलब है जैसे आपके पास ये Staircase है, ये Staircase है आपके पास में, ठीक है, मान लेते हैं ये आपके पास में Staircase है। अब इसमें नंबर ऑफ राइजर मुझे कैलकुलेट करने हैं, तो नंबर ऑफ राइजर कैसे होंगे? मैं ये कह सकता हूँ कि आपके पास जो फ्लोर और रूफ है, मतलब ये वाला फ्लोर और ये वाली जो रूफ है, इन दोनों के बीच की टोटल हाइट और डिस्टेंस कितनी है। सबसे पहली बात तो टोटल हाइट और डिस्टेंस आपके पास कितनी है वो, और नीचे हाइट ऑफ वन राइजर। यदि हाइट ऑफ वन राइजर, एक राइजर की हाइट मुझे पता चल जाए और ये टोटल मेरे पास डिस्टेंस है, तो टोटल डिस्टेंस को मैं एक राइजर की हाइट से डिवाइड कर दूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा निकल के, नंबर ऑफ राइजर निकल करके आ जाएंगे। उम्मीद कर रहा हूं समझ में आ रहा होगा, बहुत सिंपल है, ठीक है। तो क्लियर है, ये समझ में आया आप लोगों को? तो यहाँ पे ये वैल्यू कैलकुलेट करके आपको समझ में आनी चाहिए। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ जाते हैं अपने, अ, टाइप ऑफ द Staircase के ऊपर। ये आपका पूरा पूरा सिस्टम था भाई, आप याद करिएगा इसको, बहुत ही सिंपल है, बहुत बढ़िया से समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम लोग, ठीक है। अशोका बैच बी के बाद bmc का टाइम क्या रहेगा, एक बार उसको तो शुरू करते हैं यार, वो काफ़ी थोड़ा लंबा चलेगा, लेकिन हाँ क्योंकि देखो मॉर्निंग में ना एक्चुअली उसकी क्लास भी आठ बजे है, है पेड बैच की क्लास भी इसमें bmc चलेगा, और यहाँ भी इसलिए मैंने उसको चेंज ही कर दिया पूरे टाइम, मतलब इस वाली क्लास को थोड़े दिन के लिए हम लोग यहाँ पे रोकेंगे, लेकिन कंटिन्यू जरूर करूँगा मैं, ठीक है, ओके। तब बाकी तब तक आप चीज़ों को पढ़ सकते हो अच्छे तरीके से, बाकी जो अशोका बैच में उनको तो कोई दिक्कत है ही नहीं। सबसे पहले देखो स्ट्रेट Staircase कौन सी होती है। तो स्ट्रेट Staircase का मतलब है ये ऐसी Staircase होती है जहां पे सफिशिएंट लेंथ तो अवेलेबल है, ये टाइप ऑफ Staircase है, एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं। ऐसी Staircase जहां पे सफिशिएंट लेंथ तो अवेलेबल है लेकिन विड्थ अवेलेबल नहीं होते। हाँ मतलब दस बजे ही सनी सागर, दस बजे के लिए हम कुछ और नया लेकर के आ रहे हैं, घबराइए मत, ठीक है। तो क्या लिख रहा है कि this type of staircase is use where sufficient length is available but sufficient width is not available. एक ऐसी Staircase जिसके अंदर सफिशिएंट लेंथ तो अवेलेबल होती है लेकिन सफिशिएंट विड्थ अवेलेबल नहीं होती। दूसरा लिखा हुआ है flight running floor to floor, इसके अंदर जो फ्लाइट है वो फ्लोर से फ्लोर पे रन करती है, बीच में कोई लोडिंग वोडिंग कुछ नहीं होती है, ठीक है। जैसा आपको यहाँ दिखाई दे रहा है डायग्राम में, और सीढ़ी देख सकते हो, डायरेक्ट यहाँ से चढ़ना शुरू किया और यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं, और इस जगह पर आपको दिख रहा है कोई लोडिंग नहीं है। लेकिन यहाँ पे ध्यान से अगर आप देख पाओगे ना तो देखो ना तो आपको ट्रेड को काउंट किया गया है, किस ट्रेड में काउंट किया गया है इसको, ग्राउंड फ्लोर को, ना ही आपके पास लैंडिंग को। बीच में ध्यान से देखोगे तो देखो इस जगह पे भी अगर आप ध्यान से देखो ना इस जगह पे, तो यहाँ पे देखो कितने राइजर हैं, दिखाऊं आपको, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen. और ट्रेड देखूँ तो यहाँ पे थर्टीन हो गए आपके पास, क्या है थर्टीन आर द, एक मिनट रुके, थर्टीन क्या हो गया आपके पास में, ये आपके पास हो गए राइजर। अब ट्रेड देखो one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, twelve हो गए, तो यहाँ पे ट्वेल्व क्या हो गया आपके पास में, ट्रेड हो गए। बात क्लियर है मेरे हिसाब से, समझ में भी आ गई होगी, ठीक है, ओके। हाँ चलिए, वेरी नाइस।
bmc को दस बजे पढ़ाएंगे सर पेड बैच में? नहीं भाई, bmc का क्लास का टाइमिंग आठ से दस बजे तक रहेगा, एट टू टेन ए एम है। बैच अशोका बैच बी के अंदर, अशोका बैच बी के अंदर इसका जो टाइमिंग है वो है आठ से दस बजे का। ओके, गॉट इट। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखो तो दूसरा समझ में आएगा, दूसरा है सर्कुलर Staircase. तो ऐसी Staircase जिनमें ना तो आपके पास सफिशिएंट लेंथ अवेलेबल होती है, ना ही सफिशिएंट विड्थ अवेलेबल होती है, तो ऐसी Staircase को हम लोग कहते हैं सर्कुलर Staircase या स्पाइरल Staircase, और इनको हम लोग नैरो स्पेसेस पर प्रोवाइड कराते हैं। कहाँ पे? एकदम सकरी हुई जो जगह होती है जहाँ पे कुछ भी नहीं होता। जैसे आपने देखा होगा छोटी छोटी दुकानें जो होती हैं, शूज वगैरह की शॉप में आप गए होंगे, साड़ियों की दुकानों में आपको देखा होगा एक स्पाइरल सी Staircase लगी होती है, जिसे हम लोग कहते हैं सर्कुलर या स्पाइरल Staircase. देखा हुआ है this type of staircase is used, ये इस टाइप की जो Staircase है वो कहाँ यूज की जाती है? जहाँ पे ना तो सफिशिएंट लेंथ और ना ही सफिशिएंट विड्थ अवेलेबल होती है। ठीक है, लिखा हुआ है आगे इन uh, इट, इसके अंदर हर एक स्टेप आपकी विंडर की तरह बिहेव करती है। अब बात आती है विंडर क्या चीज है। विंडर क्या चीज है? आपने देखा होगा कि सीढ़ियों में, आपने देखा होगा सीढ़ियों के अंदर एक ट्राइंगल नुमा शेप होती है। क्या होती है? एक ट्राइंगल शेप की एक सीढ़ी लगी हुई होती है, और ज्यादातर वो आपने देखी होगी जब हम लोग डायरेक्शन को चेंज करते हैं। तो जब डायरेक्शन को चेंज किया जाता है तो Staircase के अंदर डायरेक्शन को चेंज करने के लिए जिस टाइप की स्टेप का हम लोग इस्तेमाल करते हैं उसे हम लोग विंडर कहते हैं। क्या कहते हैं? विंडर क्या चीज है? It is a type of step used in the staircase to change the direction. Direction change करने के लिए staircase के अंदर जो स्टेप हम लोग यूज करते हैं उससे हम लोग क्या कहते हैं? विंडर कहते हैं। और आपने देखा होगा सर्कुलर जब Staircase होती हैं तो उसके अंदर हर एक आपका जो मेंबर होता है वो एक विंडर की तरह बिहेव करता है, क्योंकि हर एक पॉइंट पर सर्कुलर Staircase के अंदर डायरेक्शन चेंज हो रही होती है, एंड दैट्स वाई यहाँ पे लिखा हुआ है। नेक्स्ट मेथड, नेक्स्ट देखेंगे क्वार्टर टर्न Staircase कौन सी होती है। क्वार्टर टर्न का मतलब है ऐसी Staircase जो 90 डिग्री पर अपनी डायरेक्शन चेंज करती है। देखो यहां से यहां तक चले, देखो दिख रहा है ना चौका, ये रहा आपका, ठीक है। इस चौके पे आने के बाद आपने डायरेक्शन को 90 डिग्री में चेंज कर दिया। ओके, तो क्या लिखा हुआ है? In this type of staircase direction जो है वो 90 डिग्री पर चेंज होती है, और इस Staircase के अंदर दिस Staircase इज प्रोवाइडेड जहां पे सफिशिएंट लेंथ और सफिशिएंट विड्थ दोनों अवेलेबल हो, क्योंकि लेंथ में भी जा सकते हैं विड्थ में भी, दोनों अवेलेबल हो, वहां पे हम लोग इसका प्रोवाइड कराते हैं। ठीक है, ओके नेक्स्ट देखते हैं आपके पास चौथा है half turn staircase. Half turn staircase है, इसको डॉग लेग Staircase बोलते हैं, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट Staircase है, ध्यान रखिएगा। अब देखो हाफ लेग Staircase में क्या होता है, ये मोस्ट वाइडली यूज Staircase है। इस टाइप की Staircase जो होती है दो फ्लाइट रन करती है, मतलब इस टाइप की जो Staircase होती है इसमें दो फ्लाइट रन करती है अपोजिट डायरेक्शन में। जैसा जैसा आप देख पा रहे हो बेसिक डायग्राम में देख पाओगे तो एक एक इधर गई और दूसरी तरफ से इधर आ गई। जैसे आप यहाँ पे देखोगे तो एक हमने चढ़ना स्टार्ट किया ऐसे, फिर उसके बाद 90 डिग्री हम ऐसे मुड़े, फिर और 90 डिग्री, तो ये आपके पास में क्या हो गया 180 डिग्री पर ये डायरेक्शन टर्न हुई और फिर इसके बाद यहाँ पे चढ़ना चालू हो गया, ठीक है। समझ में आ रहा होगा 90 डिग्री, सॉरी 180 डिग्री एंगल पर टर्न होकर चढ़ना चालू हुई है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, that is known as the dog leg staircase. इस डायरेक्शन, इस टाइप की Staircase में दो फ्लाइट एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन में रन करती हैं, जैसा कि आप देख सकते हो, ठीक है। फिर लिखा है कि 180 डिग्री पे मुड़ेंगी तो ऑब्वियस सी बात है अपोजिट डायरेक्शन में चलेंगी। लास्ट में लिखा हुआ है कि most and the best popular staircase कौन सी है, डॉग लेग Staircase, और this can be use for residential और कॉमर्शियल दोनों पर्पज से हम इसको यूज कर सकते हैं। एग्जाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट लिखा हुआ आगे, आगे लिखा हुआ है आपके पास में open well. Open well staircase जो होती है वो सेम टू सेम कैसी होती है आपके पास में, जैसी आपके पास अभी हमने पढ़ी थी कौन सी, डॉग लेग Staircase. बस इसमें अंतर इतना सा होता है कि यहाँ पे ना वेंटिलेशन दिया जाता है, यहाँ पे बीच में वेंटिलेशन होता है। लिख रहा है it look like dog leg staircase जैसी दिखाई देती है, ये भी सेम नाइन वन एट्टी डिग्री पर अपनी डायरेक्शन को चेंज करती है, लेकिन ये आपकी मोस्ट कंफर्टेबल Staircase है। देखो मोस्ट वाइडली यूज Staircase पूछे तो dog leg staircase, most comfortable staircase पूछे तो आपका आंसर क्या आएगा, ओपन वेल Staircase. और लिखा हुआ है it it has the proper ventilation, इसमें क्या होता है, एक प्रॉपर वेंटिलेशन दिया जाता है। तो ये आपका एक मोस्ट पॉइंट हो गया, याद करना है। और लास्ट आपके पास में है बाइफर्केट Staircase. आपने देखा होगा बंगलो जो होते हैं उनके अंदर या बड़े-बड़े मंदिरों के अंदर ऐसा होता है कि एक सीढ़ी होती है जो एक फ्लाइट से शुरू होती है, सिंगल फ्लाइट से शुरू होती है, लेकिन आगे जाकर के दो या दो से ज़्यादा फ्लाइट्स के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। इसे हम लोग बाइफर्केट Staircase कहते हैं। तो क्या लिखा हुआ है, this type of staircase start at single flight but further it turn और divide into two और मोर देन टू फ्लाइट्स, तो इसे हम लोग बोलेंगे बाइफर्केट Staircase, ठीक है। तो ये मेरे हिसाब से ये चीज़ें आपको प्रॉपरली जो है समझ में आया होगा, पूरा का पूरा जो लेक्चर है। आगे फिर हम लोग इंपॉर्टेंट नोट में लिखा हुआ है कि रेजिडेंशियल बिल्डिंग में, कॉमर्शियल में, फैक्ट्री में, सिनेमा हॉल और इंस्टीट्यूट के अंदर राइजर और ट्रेड एक सीढ़ी के लिए, ये आपके पास में कौन सा था, ये आपके पास में था ट्रेड और ये था आपके पास में राइजर। यदि इनको देखें तो वैसे भी जनरली देखोगे ना आप लोग तो लगभग आपकी जो वैल्यू होती है वो 400 से 450 एम एम मैंने लिखाई थी टोटल। राइजर और ट्रेड बोलो या फिर ऐसे बोल दो गोइंग और ट्रेड की जो टोटल वैल्यू आपके पास कितनी रहेगी, 400 से 450 एम एम। और वो कैसे होती है वो आप देख सकते हो यहाँ से। ये वैल्यू आपकी 160 होगी, ये 250, 140 से 150, ये 270 से 300, ये 150, ये 250, 150, ये 275, ये 150 और ये 275। तो दोनों को ऐड करोगे तो देखो 300, अ, ये वो टोटल हो गया 300 और ये 425 हो गया। इसको भी आप देखो 425 हो गया, इसको आप देखोगे तो 400 हो गया, इसको भी देखोगे तो 400 450 बैठेगा, इसको देखो तो भी आपका 410 के आसपास बैठ रहा है। तो मतलब ओवरऑल आपकी जो वैल्यू है टोटल वो 400 से 450 तक होती है, ट्रेड और राइजर जब दोनों को आप काउंट कर लेते हो, दोनों को आप ऐड कर लेते हो, ठीक है। तो ये आपका पूरा लेक्चर था भाई अबाउट द Staircase. मैंने कोशिश करी है हर एक चीज़ को इंक्लूड करने की और बहुत ही इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश की है, हर एक चीज़ को प्रैक्टिकली समझाने की कोशिश की है, डायग्राम की हेल्प से थ्री डी डायग्राम भी आपको दिखाए गए हैं, ठीक है। तो आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, आराम से पढ़िए, ठीक है। और हम लोग बहुत जल्दी से मिलेंगे वापस से आज ही हमारी लास्ट क्लास रहेगी यहाँ तक, लेकिन फिर भी हम लोग बढ़िया तरीके से हर एक चीज़ को समझेंगे। बाकी जिन बच्चों ने अभी अशोका बीच बैच बी के अंदर ज्वाइन किया है उनको मैं तेरह तारीख से वापस से मिलने वाला हूं, और वहां पे आपको पता चलेगा कि, कि आपके पास जो हम लोग पढ़ा रहे हैं आपको, जैसे मैं सीमेंट चैप्टर से ही शुरू करूंगा तो कितना कुछ नया आप लोगों को वहां पे मिलेगा, बहुत कुछ नया आप लोगों को वहां देखने को मिलेगा और कुछ नई चीज़ें अलग तरीके से चलेंगे। अशोका बैच बी में G K G S C A B schedule रखें सर, बिल्कुल वो भी होगा, क्योंकि एक्चुअली क्या होता है कई बार फैकल्टी जो होती हैं उस टाइम पर कहीं ना किसी और बैच में भी बिजी होते हैं, तो जैसे ही शेड्यूल आपका टाइम निकाला जाएगा उसमें देखना शेड्यूल जो है प्रॉपरली आपको दिया जाएगा हर एक चीज़ का, और अगर आपने ज्वाइन कर लिया है तो उसके अंदर शेड्यूल होगा भी। हमने स्टार्टिंग में जो रखा है वो आपको बता दिया है, जैसी रीजनिंग कंप्लीट होगी आपका जीके जीएस वाला पोर्शन भी शुरू कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन के अंदर, और आप लोग इसी तरीके से एंजॉय करते रहिए, सीखते रहिए, ठीक है। और till then take care, thank you so much, all the best. बढ़िया तरीके से लगे रहो यार आप लोग, ठीक है। कोई भी दिक्कत आती है कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करके बता दीजिए, बाकी आप समझदार हैं, ठीक है। My name is Devesh Pathak, you can search me out, आप लोग आराम से मुझे ढूंढ लोगे, मुझे पता है, ठीक है। तो हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं वहाँ पे, वहाँ पे मैं अपनी कोई भी इंफॉर्मेशन आपको रिवील नहीं कर पाऊंगा। Okay, thank you so much, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन के अंदर, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।